कि बस करो स्क्यूज मी इंस्पेक्टर क्या मैं इंसे दो मिनिट बात कर सकता हूं कि अल्राइट अब भी कुछ नहीं बिगड़ा है सर आप मिल में लगी हुई आग की जांच रोख दीजे मैं आपके लगे सारे इलजाम अटा दूँगा बड़ी हिम्मत है तुझ में लड़के मैंने सुना था जूट के पाउं नहीं होते हैं उसे सच के सहारे चलना होता है कि यह सब किताबी बाते हैं सर और जिन्दकी कोई किताब नहीं मेरी राय मानिये मैं आपके बेटे जैसा हूं दाद मेरे बेटे जैसा है तू अरे डूब मरता मैं अगर मेरा बेटा तुमारी जैसे होता तुम्हारा ना कोई धरम ना कोई इमान पैसो की खातिर खुद की आत्मा तक को बेच चुके हो तूम नहीं, नहीं मेरा बेटा तुमारी येसा नहीं है, नहीं है मेरा बेटा ऐसा अरे वो, वो तो इमान की खातिर खुद को कुर्बान कर सकता है फर्द की खातिर अपनी जान दे सकता है देश के दुश्मनों के लिए आतंख है मेरा बेटा, आतंख सब्सक्राइब कर लिया है काप्टेन करने इस कमांड सर आउट और जाज़ आउट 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 सब्सक्राइब कर लिया है अरणीन ट्रे आउट साओ आउट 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 सा चाहा उनोने बंचको चपागे रखाए सा ऐ महां कि बेदियर में आउट आझ जाओ आउट आउट अध्याउट थे आउट पतरो पकुरोंखे लिएर युलाई इसे। जर पतरो 152 लीस कि अवलाई अच्छो को ठाइगा तू बच्छो को ठाइगा यू पास्डर्ड देख उनकी आखों में छिपे हुए खौफ को देख यही खौफ में तेरी आखों में देखना चाहता हूँ अच्छो को मारेगा करन रोल यूर्शल्फ करने से मुझे रोकने के लिए यूर्शल्फ करने से मुझे रोकने के लिए मिस्टर सिंगाल और मिस्टर नट्वर सक्षेर्या वगरा ने मुझे रिश्वत देनी चाही थी चुक्य मैंने वो रिश्वत नहीं ली इन लोग रहें मिस्टर सेटर प्रकाश यह मुकदमा आप पर उनसे रिश्वत ना लेने के लिए नहीं मगर इनसे रिश्वत लेने के लिए चलाया जा रहा है मिलोड जिन सिंगाल और सक्षेर्या की यह बात कर रहें उनका इस मुकदमे से कोई तालुक नहीं यह मुकदमा मिस्टर पुर्शोत्तम का है जिनसे रिश्वत इन्होंने लिए इसलिए मिलोड मैं आपसे दर्ख्वास करता हूं कि इदालत का और वक्त ना जाया करके आप मिस्टर सेटर प्रकाश के थैंक्यू मिलोड मैं नीचे से शुरू करता हूं सबसे पहले मिस्टर सेटर प्रकाश का अपना भरो सेमन पियन रामपाल सिंग हाजिर हो अब मैं क्या बुरू जास सहाब छोटा मू बड़ी बात इन्होंने मेरी आखों के सामने ही रिश्वत ली थी कि अमाम सबूतों और गवाहों के बैयानात को मद्दे नजर रखते हुए यह अदालत शिरी सत्य प्रकाश को रिश्वत लेने के जुर्म में दो साल कैदे बामशक्कत की सजा का हुक्म देती है अब फिकर मत करना जी मैंने करन को बुला लिया है हम लोग हाई कोट में अपील करेंगे आप बिल्कुल चिंता मत करना जी अब बढ़ो यहांसे इन लोगो रोको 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 इने टे बबटे जिए क्लीज़ ची ज़िए जपी जाला है जरी चींक बामशक्दाए जाले प्रेंगे जरी जाला है जरी जरी जली जरी होएव जरीन को खुर है छ doctrine aimed? कर दिया उसके लाठी में आवाज नहीं होती वकील उससे डर देवता जैसे मेरे पती पर पथर फैकने वाले हाथ ये इन लोगों की नहीं है ये तो तेरे हाथ है तेरे इसका हिसाब भी तुझे चुकाना पड़ेगा याद रटा तू चलिए माजी चलिए कोई मेरे करन को मु अरे बच्चे करन तू आ गया तुने इतनी देर क्यों लगा दी इतनी में तो उस वकील रवी वर्मा ने तेरे पिताजे को बेईमान साबित करके जेल भी बिजवा दिया बेटे जल्दी कर जल्दी जाकर उन्हें छुडाला जा जा चुडाला कहीं ऐसा नहोंगे बहुत द नोटेगा और फिर से हमारी फाइले खुलके बैठ जाएगा तब जो आदमी दो साल की सजा काटके आता ना बहारी बाबु सरकार उसे दोबारा नौकरी नहीं देती बूल जा उसे कदम हो गया हूँ पुर्शोत्र तुम अपनी बिल्डिंग उठा लो ठीक है सबसे सब्सक्री से अपने होटेल का काम शुरू कर दीजिए मैं चलू ओके बाइज है कि सिंगाल साहब सिंगाल साहब हमें तो तसली नहीं है साब को अधमरा मत छोड़ो उसे कुछलना है तो पूरा कुछलो मतलब ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी मालो अगर वो तो बोलब योझाल में जब कोई मर जाता है तो उसे आत्मा हत्याही कहते है क्यों हाँ और जिस आदमी की आँखें बंध हो जाती है फिर ना वो मुझ खुलता है और फाल मिलिए ये लगा रखाभ लोगों ने कभी कैथ है जाओ कभी का जाओ कभी किके यहां करो कभी करो एपना मनुनेट खरनी में अपना …नल सब्सक्रान निल क ऑबccole करनीकं को नहीं बात क्यों हैं। क 13 क इंडियनामी乾टन करन से मैं अपने भाबुजी सी मेरा मतलब है मैं मुनिस्पल कमिष्टर सत्य प्रकष्ष से मंच मिलना चाहता हूं किमिए स्रफियर अपिधिर्ट गिंद वह मार्वाज़ ए और वुर टृवाजर खोल जए SARAH के तर्वाज़ा खोल प्रीजड़ दर्वाज़ खोलो अरह कोουμε कर i7 नोड़्य में आठमातिया कर ली और खबर मिलते ही हमने लाश का पंचनामा शुरू कर दिया तरह न करन बाबुजी या जब बोलिया ना बाबुजी इस जड़्ट चाहलो कि मौत का जिम्मेदार कौन है आत्मात्या करने वाला खुद ही अपनी मौत का जिम्मेदार बता है कि आत्मात्या नहीं है कि मेरे बाबुजी जिन्दगी से प्यार करते थे कि सिंदगी की सामना करने वाले इसान थे वो वाद्मात्या में करकरते है किसे क्या यह कि खेंगे किसे मारा हें बाभुजी को को सते किव peril शैके के कि घंग मठंच करन natural, LEGO और मैं वे continuing झाल झाल सब्सक्राइब! ड्राइब! आज! ऐसे लुगए बेदेखे आज़गा! और प्राइब! और ने वीड को आज़े! लवी जान राठो बाठो judicial, मिल्गड़ करुश फहन हेशे करुश झां घहन बाठो होच खिछशॅ थां हो खिए्द एा खिकले विंऴो तो खिर्ख गिन लझड़ लखी कि अणुर्बूबूदर अखाले। एह कम अखाले। मतलूबूबूब। और आपाले। और आपाले। और आपाले। है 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 सिंगाल साफ उन दोनों को अपरेशन थेटर ले के हैं सब्सक्राइब गोलियां चलाने वाले को पहचान लिया गया है उसका नाम करन्ट सिंग है पिछले दिनों जेल में म्यूंसिबल कमिशनर सत्य प्रकाश ने खुदकुशी कर ली थी यह उन्हीं का बेटा है कि अफिसर पुरे शहर में नाखाबंदी कर दो और वायरलेस पे मैसेज भेज दो कि करन का जल्द से जल पता लगाया जाए यह सर कमिशनर ही शुड नाट एसकेप मेरी बच्चों पर गूलियां चलाने वाला हम जल्द से जल्द उसे गिरफतार कर लेंगे आप बेफिकर रहे के हिस्से को चूकर निकल गई मुझे डर है कि कहीं वो अपनी आदाश नखो बैटें इसक्राइब मिस्टर रायूर्मा मिस्टर रायूर्मा इस्पीक चुमी मैं डॉक्टर पधान कुछ बोलिये कुछ बोलिये मिस्टर रवी बीज मुझे कुछ बात कीजिए लिज रवी के बंद दिमाग की चाभी सिर्फ एक है और वो है काजल अवान की काजल ओीत बोलिये काजला है खबसे इस मुझे है यह भी है पारनी आडीास है लेकिन अगर रवी मर जाता तो समझ लो कि हम सब भी उसके साथ मर जाते ना बात तो सौटका खरी है कि अरे भाई हमारे वो सारे काले धंदे वो श्विस्ष चयांक रखा है अगर उसे कुछ हो जाता तो हम तो बरबाद हो जाते हैं उसे तो अब भी बड़ी नजर आती है पता है डोक्तर ने क्या क्वा क्या क्या रवी को बिलकुल ठिक करना चाहते हो तो उसके सामने उसकी कि दामाद है जो आस्पताल में जिंदगी और मौत से डड़ रहा है और बेटी जो हमेशा अब लिए साथ चुड़ गई एही होकुम रोज का चार पाच हजार कमावे महाली छारी और अगर हम लाख रुपया देकर तुमारा नक्षाई बदल दे तो कितना लाख अचा तुम तुम बोल दो तीन चार पाच ठीक है का कहो होकुम चैसा मज़ा कशा को लिए नौ मैं तुम बोल दस दस बोल बोल दस ठीक है मैं तो बोलू मले भी साथ ले चला होकुम चो दस वीस हजार ठीक समझा मनने दे देला असी कड़ी में उबाल हमने चिडिया का नक्षा मांगा चिडिये के खोस्ट लेगा नहीं हुकुम आप तो अरी कजरी भारा सलाम बोल हुकुम ने गुड मॉर्णिंग बोलू साब जी का करनू है को प्रोग्राम तो भित्तर जा त्याम है अब हैं हुम हां मैं तो बोलू हुकुम भाव ठीक बोलो जी मतलब अभी तो नत्त भी नह सब्सक्राइब करना है आप लोगों का क्या भरोसा हुकुम करके लटा दोगे तो ऐसा कुछ नहीं होगा नहीं होगा नहीं होगा ना देखिए ओधर काम खतम हैं और इधर आपकी लड़की वापस मैं तो बोलू जी छोड़ी आपकी गुलाम है ले जाओ दोस्पीस तिन ज यहीं हो ₹ण जाओ बाहर दूज भर्मा को पचाने मि रचाने मिदो चाम्याव भी वर्मा को पचाने मिदों काम्याव ₹ण। Mr. Ravi Verma is in room number 76. शूफिर भी जूजै कर दो भानाए बश्टेल च Six फुर्म थारी वाल मुकेन धुभ एंडा ये हंता को जब हमरे सुनी कक्रीव घूदने प्进 हमें जिये घं़ हमस्थे षार कर दो पchsितनी सbreaker करन भाई यू और अपने हथियार फैंक दो नहीं जब तक मैं उसे खतम नहीं कर देता तब तक कुछ नहीं जो कहना है जो करना है सब उसके बाद करन भाई तुम यहां से बचकर नहीं जा सकते प्लीज अपने आपको मेरे हवाले कर दो प्लीज यह करन पागल है क्या जिया पागल है यह जो मुल्क की सरहदों की हिफाज़त करते न सर यह पागल ही होते हैं इनके लिए जिन्दगी सिर्फ एक मिशन है जो ठान लेते हैं करके दम लेते हैं अगर रवी को कुछ हो गया होता तो हम जानते थे कि करन यहां जरूर आएगा इसलिए हमने मिस्टर रवी वर्मा को पहले ही शहर से बाहर महफूज जगे पर शिफ्ट कर दिया है और इस वक बलुए जल नहीं सुन्दर सुन्दर जैसे अक ताजम है सुन्दर होता है ना परसे सुन्दर मांगडो जैसे डॉक्तर आनन कहीं सानी टूरंट प्रविश ना है जैसे मेडिकल स्टो जैसे खुब्सूरत वाइन शाप चम चान गाट का गेट मुनिसी पाल्टी का गरण है ऐसा सुन्दल बोलो मैं कौन काजल काजल का एक बात बता हूं तुम मुझे काजल क्यों बोलता है इस तीक में काला हूं सिर्फ काजल ही काला नहीं होता सुन्दर भी काला होता है बोल्ला कौन काजल dólar काजल का प्सुंदर थो तुच्णर मेशलने नियुक्पा इकनला प्सूंर क्युंत कि दृच्छ यृपटी बोला यह शे पहले आवास दिया कर डोच्छ क तोड यान है क्या दोड़ा में 20 precidy मैं सब कुछ दिखता है कहीं और कोछी तूट जाता तो पेशन को मैं क्या मों दिखाता सब कुछ पेशन को बताएगा तो मेरे को क्या बताएगा मैं बोलता कुछ है सोचता कुछ और है क्या बोलती तू क्या मैं बोलू सुन सुना आथी क्या खंडाला खंडाला क्या आदमी है तेरा नंबर वाटकप से खा लिए तुझे कुछ मालूम ही नहीं मेरे स्टैचू भाई निकाल दिना हवा निचोड दिया निम्बू दूद में डाल दिना हट्टी कबाब में यह क्या हो रहा है सर पेशन्ट का बीपी बढ़ गया है बीपी पेशन्ट का ने तुम दोनों का बढ़ गया है पेशन्ट मेरा टूड़िया है आज भी है है एलो रभी काजल इसकी काजल पर सुयट की विए पिनट की विए ओपरेशन रगे दिकाल दीजिए उई-उई करता लाएगा सुन्दर काजल इसकी बीवी का नाम है जिसे बहुत प्यार करता था आज वो इस दुनिया में नहीं तो कैसको मैं इसकी बीवी दिखा देता हूं यह तो हमने सोचा ही नहीं सुन्दरे काम करो यह कपड़ उतारो साड़ी और ब्लाउस पेंड कराओ हो सकता है इसे तुम्हें देखकर इसकी बीवी याद आ जाए अगर ऐसा हो गया ना तो सारी प्रॉब्लम ही सौल हो जाएग इसे अगला पिला सब याद आ जाएगा इसका दिमाग ठीक हो जाएगा और सोचो मेडिसन के थ्यास में तुम्हारा नाम अमर हो जाएगा तुम दोनों पिर शादी कर ले ना आरे तुम दोनों की शादी होगी नन्ने मुन्ने प्यारे परे बच्चे होंगे ऐसे होंगे कि आएगी तुम्हारी काजल कि आना ही पड़ेगा उसे आप इतने दिल से दिल की घरायों से याद करते हैं उसे भी कांचन मिलता होगा जरूर आएगी वह आना ही पड़ेगा उसे अब जोटी उसे बढ़ापे मेरी मिट्डी पलीद पकरिए एक नाचने वाली इस घर में कि एक बार देख तो लोता है कहता है बिल्कुल काजल जैसी है जो कहता उसके मूं में खाक ना तो मेरी काजल जैसे आस्ता कोई हुई है ना कभी होगी अधिक भीतर चले काहे सिंगाल बाभू खा गए ना चक्कर अच्छा तो इनकी डूटी पे आए हुँ मैं कहूं साप जी गुड मॉर्निंग बोलूं हाँ घनी पंटास्टिक से जावट कर रखिया सेट मैं मम्मी मम्मी आप आगा है आप कहां तुले गयते हैं मैं आपको कपसे इंतिजार करें थी कौन सी रेस फैनी है मम्मी फैंसी शो में गय थी सो स्वीट अच्छा आपने प्रॉमिस किया ना आके वीडियो गेम खेलूंगे अभी नहीं बेटे अभी ममा थकी हुई है अरे पापा का है वो भी तो आपके साथ गये थे वो दिल्ली गयें बेटे ममा आ गई है अब पापा भी आ जाएंगे यहाँ आप जाके सोजाओ पूजा को ले जाकर सुलादो तो तुझे तो पवित्तर करना पड़ेगा राम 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 देखो यह बच्ची तो मने चोखी दिखे साब जी पर यह बुड़िया मने टेड़ी दिखे इसी बात नहीं करते अच्छी तरह बोलते हैं हम इने ताही कहते हैं मेरी बेटी थी ना काजल उसको इन्हों नहीं पालपूसकर बढ़ा किया था हमारे लिए तो सगी हुई ना हाँ हाँ साब जी पर हमारे लिए तो सोते लिए ना आप समझा देना बेफ़ूर मेरी रवी वर्मा कहा है मुझे ने मालूप कहा छुपा रखा है रवी वर्मा को मुझे ने मालूप मैं सच बोलता हूँ मुझे ने मालूप सच बोलता है स्थ बोलता है कि सच तो यह कि मेरे बाबुजी ने तुझसे रिश्वत ली थी कि सत्यप्रक्राश एक बाइमान अफसता है वह गलती थी मेरी नहीं है का वे में किसके बहकावे में रवी वर्मा के पहकावे में हां शाहिद कहा है रवी वर्मा वो सक्रेंट साइकर्टार सानेटोरिय मैं मुझे चोड़ दूँ कर दोड़ा दूँ प्यू dal दूँ कर दूए grazing जू हाइक resultaat उदा थकर्टार साइकर्भादस गु fooled हुआ हुआ है भी लेष़ डे आगर वेटना काजल आप गिरना नहीं संभाल कर बैठना कि मैं एक मिनिट में आता हूं काजल पास्टर्ड तूने मेरे पापुची की जान ली और तू सोचता है के तू बच जागा तेक मेरे दर्फ देख देख मौत कैसी होती है देख देख शाबाज करन शाबाज जिसकी बहादर के किस्से में पढ़ता था अख़वारों में आज एक मुर्दे को मार रहा है यह मुर्दा नहीं है डॉक्टर यह मुर्दा मेरी गुली खाने के बाद होगा अच्छा खासा यह लगता है तुमने इसकी हालत पर गौर नहीं किया देखो ना जीना जानता है न अ मनना ना जानता है और यहाला तुम आरी वज़े से हुए आ है क्या क्या इसकी तो तो बेवज़े मारी गई कुसूर तो मेरे सीधे साधे इमानदार बाबु जी कभी नहीं था तो इसलिए तुम अनाप्शनाप लोगों को मारते फिर होगे इसे मारों के मुझे मारोंगे सबको मार दोंगे क्या होगा उससे तो मारे पर जैसर सी बड़ी शांती मेलेगे उनकी आत्म data को यह जो तुम्हारे पर नहीं है जल से जल ठीक कर से डॉक्टर दे इसे जिंदिगी जिस दिन तू इसे जिंदिगी देगा मैं इसे मौत दूंगा बहुत श्रस्पाइश क्या हुआ इसके साथ मेरे चकर चल रहा था वरना मेरी शारीश से हो जाती मेरे साड़े पांच बच्चे हो जाते हैं क्या हुआ नहीं समझा दूसरा सुन एक लड़का जा रहा था मुझसे भी काला सफेज कपड़े पहन कर एक सदाजी ने देखा उसको बोलो ओ तेरे पीछे काला काला डामर लगा हुआ है उसने का सदाजी मताग मत करो मेरी पैंट पिछे से फटी हुई है क्या हुआ नहीं समझा तुने मुझे बहुत पकाया ना मैं भी तरको पकाऊंगा तीसरा सुन एक लड़का भागता हुआ अपनी ममी से बोला ममी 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 किचन में ने रामू नौकर है ना लक्ष्मी नौकरानी से चुमा चाटी कर रहा है उसकी मा घुसे में आकर उसको बि क्यों कुछ कुछ होता है तेयरे बहुत हह सब कि आया मैं कुछ धर गई तुदु करें कुछ कुछ है मेरे फिकल फुटकाद में पिच्चल में music कर देख़्ेंस हां जिल आ रहर राम मिर्या बहुत ही बर्सक्र त curved裡 दो और दो आधा है कि अधिक पड़ाए मेरा क्या हल बना दिया है यह तो अधिकि बुल्डोजर देख मेरा क्या हल बना दिया लोग उठने वाला नहीं है दोस्त नहीं जाने दूगा अ जाने दूगा तब लोग चारों तरफ पेल जाओ फिर तो यह जिल जाओ तब कि अर्वाद करें जैसे रोज आएकर यार सब यह सब क्या हैterm क्या है ड़ॉक्टर लानन वो करन का बच्चा हत से आगे बळ रहा है हम डर है कि यहाँ न आ जाए लेकिन वह यह और आचुका थिक है न हर व Works है cảट शेकार बिक्षे हर कि रहे शेर कभी मुर्दों का शेकार नहीं करता है कि आप करन को शेर के रहें नहीं मैं मिस्टर रवी को मुर्दा कह रहा हूं रवी की तो हालत देखी है न आपने उसकी जान को तब तक कोई खतरा नहीं जब तक को अच्छी तरह से ठीक नहीं हो जाता डॉक्तर रवी अच्छा कब होगा जब आप काजल को उसके सामने लाकर अरे इधर कहां चली आ रही है कि इधर कहां चली आ रही है मतलब भूक लगी है कुछ खाने को लेड़े हैं उधर चल उधर खबरदार जो मेरी रसोल के भीतर पाऊ धर आतो नचनियों का डेरा समझ रखा मेरे घर को उठाया मूह और चली आई भीतर ये ले खाना थूस ले मरवर का धरम करम सारा मिट्टी में मिला दिया यह कहां चली गई यह क्या है यह क्या मतबल बुढ़िया तू क्या समझे मने इस खाना पेके कुटिया समझे मने कुटिया समय को इसे यह भॉक्ति नहीं काटी भी दिखाओ काट के विए आगे बढ़ी तो काट के रख दूगी जिंदा चोड़ूगी तब ना थेल तो बुर्तियाद सूस्रीत तरी तौ कजिरें धुदियें है कजरीत तरी काँग काँगरी पिस्केट परेसर देगी इंधे धुदियाश क्री ऐ पुर्हा पज़ पुदाने इरg तो आम्याँ वा नाच शतु पान त्रविय। महुद्दूगी। जपबूगी। जपबूगी। ए जपड़ी। करो कदी। जपड़ी। चिहाँ महुद्दूगी। बेठी तुको चुका हूँ। सुचाल शायद रवी के जिन्दगी बचा सकूँ। जिसकी जिन्दगी काजल के नाम पर ठीकी हुई है अब नहीं बचा पाऊंगा उसे अब नहीं बचा पाऊंगा उसे लग्षप रवी जी ऐसा मर का हो मेरी उमर भी लग जाया जामाही राज को सिफ कहे देने भर सक नहीं होता कितनी उमीद थी कि तुम इस लगफी को काजल बनाकर रभी किसा में ले जाने लाइक बनाए दोगी लेकिन तुमें तो नफरस से चुटका रहे बिलता हां बढ़िया अगई श्यक्राइड आए इंचरी रोगें आती थी दोखे में के गज़ी देकर रहां पड़े लोगों कार जार कैसा होता इंच तरास होता है जी जाती हूँ और तेरे नोट विच्वादू की तेरे को में फिर मत कही हो कि कच्री ने कही नहीं हाई रांग जिर फोड लिया कम बकती मारी ने त्राइटू स्लीप काजल क्या हुआ पिछले साथ दिनों से ना ये खुद सोता है ना मुझे सोने देता है अगर ये नहीं सुया तो मैं हमेशा के लिए सो जाओंगा मेरे लिल्ली शादी से पहले विद्वा हो जाएगी मेरा बच्चा पैदा होने से पहले आनाथ हो जाएगा सुन्दर इसको इंजेक्शन नहीं लगा सकते तो मुझे लगा दीजिए तुम समझने की कोशिश क्यों नहीं करते इसके दिमाग पर असर बढ़ सकता है हालत और खराब हो सकते हैं मेरी हालत के आपको कई फिकर नहीं है कुछ तो दवा कुछ तो दवा ओगी इसके लिए संदर इसकी दवा बन रहे है तो काजेश परमा बोल बिंधी बोल लिपश्टिक बोल नेल पोलिश बोल काजल मस बोल कोजल मस बोल तुमेव विद्ध्याद्रविनम् तुमेव तुमेव सरवम्मम देव देव सारी सारी ओ, इस आल राइंट भूख लगी है? खाना दू या फिर बोतल ला दू वही चढ़ा ले पेट भड़ जाएगा बोतल तोड़ दी न अम्मा क्या बोली तोड़ दी बोतल अब ना पिनने की उसके बाद क्या बोली अम्मा साब जी ने कहा था जो माज ऐसी हो से अम्मा कहें मैं अम्मा ना हूँ तेरी ताई हूं काजल मुझे ताई कहती थी ले अरे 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 काजल की जगे यह नहीं वो है वेज पर चल यहां बढ़ा ची कैसे खा रही है ऐसे नहीं काजल यूँ खाती थी उठा चमठ चमठ उठा ऐसे ऐसे मेरा आशीरवाद तेरे साथ है मेरा भगवान तेरे साथ है याद रग बच्ची तु एक अच्छे काम के लिए जा रही है वो गो फहाओ मो पजय छॉँ मो प貸 तसके एसके बयाद भ म 않 झाल कि हमसे पहले कुट्ट्य आ गए नहीं तो हमारी भी हाला यह होती देखें किसी भी बात की चूकनी होनी चाहिए हर काम मुझतहदी से होना चाहिए ओके सर लीजिए थैंकियो माजी तुम हर आने-जाने वाले पर निग्राने रहता है चाहिए माजी आप तकलीफ मत किया कीजि करती हूं कि आप घर में आकर बैठें तो आप मानते ही नहीं माजी रिष्टे जब फर्स की रास्ते में आड़े आते ही तो किस तरह चुपते मैं आपको समझा नहीं सकता जैसे आप ठीक समझें कि आपकी चाहिए सर आपका फोन है राद बहुत हो गई है बेटी पुलीस का पहरा भी सक्त है अब और इंतिजार मत कर अब करन नहीं आएगा भाईया और राखी बनवाने ना आए ऐसा तो कभी नहीं हुआ माँ माँ भाईया करन मेरे बच्चे और कब तक यूं भटकता फेरेगा अब घर लौटा बेटे कर लौटा फर्ज की राह में सिर्फ आगे बढ़ा जाता है माँ पीछे लौटा नहीं जाता वाह उदर विने फर्ज की बाते करा है और इधर तू फर्ज की दुआई दे रहा है यानि मेरी मम्ता कहीं कोई मोल नहीं रहां मुझे जो मेरे बच्चे का दुख खाये जा रहा है उसकी फर्याद में किस से करूँ मेरा बाहदुर बच्चा चोरों की तरह यहां से वाद छुपता फिर रहा है तो क्या मेरा कलेजा नहीं कटता नजाने वो पुलीस के हाथ कब आ जाए और उसे भांसी नहीं बेटा नहीं तो खुद आपने आपको विनय के हवाले कर दे वो तेरा होने वाला बहनों ही है बेटा वो ज़रूर तुझे कानूं से रहाय दिलवा देगा यह मेरी माँ बोल रही है करन की माँ वो सत्य प्रकाश जिसने भला ही अपनी जान देदी लेकिन पईमानी के आगे खुटने नहीं टेके क्या यह उसी सत्य प्रकाश की धरम पत्नी कह रही किस सत्य की रा बड़ी कठेन है इसलिए सहूलियत के आगे जुग जाओ इंसाफ की जगे रियायत की भीक मांगो क्या य अगर मेरी को खुजड गई तो मैं जिन्दा नहीं बच्छों की मेरे इस देश की वीद तो यहीं है कि फर्स की रहा पर एक बेटे की बली चाड़ा कर माई इसलिए दुखी हो जाती थी कि काश उनके और भी बेटे होते हैं तो इंसाफ के खातिर उनको भी कुर्बान करते अब कि वेशिए हैं और तु मुझसे कह रही ह Representatives कि मैं अपने देफता जैसे बाबुजी के हत्यारों को मेरा मिरा मेरा इस यहां अघ लगी है आग बाबुजी उपर से देख रहे है मा देख रहे है कि आज उनका बेटा क्या कर सकता है जिस बेटे के सर पर कफन बांद कर उन्होंने सारत पर भेज दिया था कटने के लिए आज उनका वही बेटा इंसाफ की जंग में कितनी कुर्बानी दे सकता है वो देख रहे माँ वो देख रहे मैं अपने आदर्श पिता के मौत पर आसू भागर बैठ जाओं नहीं माँ नहीं तुने किसी कायर को नहीं जनम दिया सच्चाई की इस जंग में अगर मैं मिट भी जाना माँ तो दुख ना करना फक्र करना बस भाईया बस आज के दिन ऐसी पाते नहीं बोलते हैं तुझे देने के लिए मेरे पास कुछ नहीं बैए दे सकते हो तो भरोसा दो भाईया कि अपना ख्याल रखोगे भगवान करें मेरी उम्र भी लग जाए मेरे भाईया को देर है अब जल्दी जल्दी का हुँ डूंड़ो उसे अब रवी को सेक्योरीटी की जरुवत पड़ेगी सिंगाल साब जो रवी आया था और जो रवी आप लोगों के साथ जा रहा है यह दोनों अलग-अलग इंसान है यह अपनी पुरानी जिंदगी के बारे में सब कुछ बूल चुका है क्या मतलब मतलब यह सिंगाल साब अवजी एक सीधा-साधा साफ सुत्रा कोरे कागस की तरह है जैसे जैसे आप लोग इसे इसकी पुराणी बाते यहाद दिलाएंगे इसे आश्ता आश्ता सब कुछ याद आजाएगा इसका मतलब जमाई बाबू पहले की तरह रवी वर्मा तो बन जाएगा ना बन जाएगा बन जाएगा God bless you अपना ख्याल रखना हाँ कि सुन्देर क्या बात है बंगडो प्यार करते हो तो जदाना भी चाहिए गले नहीं मिलोगे क्या हुआ पेशन्ट बनकर आया था दोस्ट बनकर जा रहा है अल्द मेसरा भी प्रभू तेरा धन्यवारत है यह सब कौन है यह वह अभी तक पकड़ा नहीं गया रभी जी बेठे हम चलते हैं मुझे लोगों के साथ जाना है ठीक है मुझ तो मिठा करते जाएं सेट जी मैं मैं मुझ मिठा कर लो हां बेटा ताई रभी कोई खिला दो इसके साथ हम सब का मुझ मिठा हो जाएं पापा देखो यह मैं हूं यह मम्मी है और यह पापा है अपाप में सारी तो क्या हुआ बिटे मैं तो रोज गिडाता था नहीं पापा अब देखो एसे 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 ए We are all a happy family Are you so good? Happy family, happy family, happy family, happy family Raviy, Raviy, you are going to fight our way Raviy, you are going to fight me Raviy, you are going to fight me Raviy, Raviy, go! Raviy, Raviy, you are going to fight me I'll fight you fist-crossammate Raviy, Raviy Jim Raviy God Raviy God R- Russian R- Russian R- Russian यही यही खौफ मैं तेरी आखों में देखना चाहता था वकील हर बैमान और बुरे आदमी के सीने में खौफ भर देना चाहता हूं मैं और यही सजा देना चाहता हूं मैं तुम जैसे लोगों को सजाए मौध करन भीया हत्यार पैंक दो मैं कहता हूं मैं करन भीया बहतरी इसी में कि आप अपने आपको पुलीस के हवाले कर दीजिए सामने से हट जाविने वादना में तुम्हें भी गोली मार दूगा मारिये तो मारिये ना सारी की सारी खाली कर दीजिए हो सकता है एक हाद मुझे छेट कर रवी वर्मा के भी पार निकल जाए हज्जा विने तू जानता है मा के सुहाग का बदला लेने के लिए मैं बेहन का सुहाग कुर्बान नहीं कर सकता हज्जा अरे जिम रवी वर्मा रवी वर्मा अब के से गाल साथ थैंक्यू स्पेक्टर थैंक्यू वो मुझे क्यों माने चाहता है रवी तुम यह सब मत सोचो वकील कितने मुकदमें जीतते हैं एक आधार भी जाते हैं कई दोस्त बन जाते हैं और कोई दुश्मन भी काजल तुम रवी को समाल कर घर ले जाओ देखना यह परिशान ना इस हरामजादे ने मेरी बीवी को चुआ है अरे कैसी बीवी जिसे तो अपनी बीवी समझा है वो नस था हाँ रवी बेटे हम उसे देख लेंगे तुम यहां से जाओ हम उसका बदल देंगे तुम जाओ बेटे जाओ जलो कर जलो जलो उसने मारा तो मारा सिंगाल शाब लेकिन आपने क्यों मारा इसलिए बेवकूफ कि उसे अभी असलियत नहीं बतानी है पहले वो ठीक हो जाए अपना काम पहले जैसा अपने हाथ में आ जाए उसके बाद कहेगा ना तो उस नाशने वाली को उठाकर तेरे बंगले में डाल देंगे जी भरके उसका नाश देखते रहे ना समझा चाल नहीं काजल बस काजल यह तुम्हारा अपमान नहीं मेरा अपमान किया उन लोगों ने यह लोग अच्छे लोग नहीं काजल यह ना यह तुम किस मूंसे कह रहे हो तुम भी दोनी में से एक हो हाँ शायद हूं पता है वो करन मुझ पर क्यों गोली चलाना चाहता सा क्यूंकि तुमने उसके मांदार बाप के दामन पर दाख लगाकर उन्हें जेल भिजवा दिया और शर्म के मारे उन्होंने आत्म हत्या कर ली यही तो मैं बताना चाहता और तुमने मुझे कभी रोका नहीं क्यों काजल क्यों हो सकता है मुझे पता ना हो यह हो सकता है कि मैंने तुम्हें रोका हूँ और तुमने नामाना हूँ हां मुझे याद आया और रोका था तुम्ने, तुमने मुझे काहता है कि भगवान मेरे आपकी सजा तुमें दे और वही हुआ, करण ने गोलियां मुझपर चलाई। और वो सारी की सारी तुमने आपने ओपर झेल ले। वे भगवान तुने फिर भी मेरी काजल को मुझे वापिस लोटा दिया मैं सुपकार का बदला कभी नहीं चुका पाऊंगा लेकिन हाँ मैं प्राश्चित करूंगा मैं अपनी पापो का प्राश्चित जरूर करूंगा तुम किस लिए आये हो तुम यहां माजी मैं अपनी गलती कबूल करने आया हूं माजी मैं बहुत पच्टा रहा हूं बहुत पच्टा रहा हूं इस पच्टाने का कोई मतलब नहीं है क्या होगा इससे मेरे पती का स्वरवास हो गया मेरा बहादूर फॉजी बेटा हत्यारा बन गया नहीं अब चाहे भगवान भी तुझे माफ कर दे मैं माफ नहीं करूगी मुझे माफ ही नहीं चाहिए माजी मुझे सजा चाहिए और भगवान के हाथों नहीं तेरे हाथों मैं तुझे प्रत्यक्ष भगवान मान के पूछता हूं कि तु मुझे बता कि मैं क्या करो मुझे कोई रहानी देखाई देती माफ और तु ही मुझे बता कि है कि जब एक इंसान एक इंशान विक एक इंसां को ऐसास हो कि उसने भूल की है और वे उस भूल का पच्टावा करना चाहे तो वह क्या करें किस आखिर कोई तो सजा होगी मेरे जैसे किरे बेलिए शान के लिए कोई तो होगी हां सजा तो तुझे भी मिलिया मैंने अपने पती को खो दिया है और तूने अपनी पत्नी को मैंने बहुत कोशिश के अपने करण को रोकने की पर उसके सर पर खून सवार था गोलियां तो वो तुम पर चला रहा था मरन हो गया तुमारी पत्नी का भगवान उसकी आत्मा को शांती दे जा बेटा जा मैं कौन होती हूँ किसी को सजा देने वादी कौन है वो कि बोल अपनी ताई समध्य चुपा मेरी बच्ची क्या वो रवी तो नहीं हाँ हाँ सच तो यही है कि तेरी काजल गुजर गए तो तो फिर वो वो काजल नहीं कजरी है और हाँ है तेरी काजल का दूसरा रूप हाँ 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 में भगवान से यहीं मागूंगी कि तुम कोई पाप करो उसकी सजा मुझे ही मिले कि सचाई तो एक नहीं दिन सामने आने ही थी है रवी कि बड़ी तबस्या कि यह कजरी ने तुमके एक नई जिन्दगी देने के लिए माइफ करना मेरे दोस्त कि इस जनमी तुमने कोई अच्छा काम क्या ही नहीं लेकिन हो सकता है कि पिछली जनम के तुमारे कुछ अच्छे करम या काजलके साथुसारा सच्छा परेंब जिसकी वज़ेसे आज तुमारे अंदर का शैतान मर गया कुछत आग गया अब देखो अपने आपको सिर्फ शिरीर ही नहीं ऐसे लगता है कि अंदर की आत्मा भी धुलकर नहीं हो गई है समभलो अपने आपको मुझकलन तो अब आएंगी तुम्हारे रास्ते में सारी जंदगी तुमने जूट का साहरा लिया है सच का सामना करने में थोड़ी तक्लीफ तो होगी ना बट वेल अच्छा नहीं किया कि तुम अच्छे इंसान बन गया हो पाड़ लग बट बेस्ट अफ लग कि सारे मुहले की ओड़ों ने चान देखकर खाना खा लिया लेकिन एक तेरा ही करवा चौता नोखा है सवेरे से भूकी बैठी है कुछ खा ले नहीं ताई अभी तो आता ही होंगे ना उन्हें देख लूं फिर खालूंगी अब नसुनती में तेरी पगलूई कुछ खा ले तब नंमिलेगा पेट के बच्चे को कुछ इस बच्चे कीइतनी इसके भागे में 2-390 खालेगा की करना पड़ेगा उसे उसे स्वीकार करना पड़ेगा कजरी क्या कुश नहीं किया तुने उसके लिए अपना सब कुछ तो नौचावर कर दिया उसे बचाने के लिए अब उसके बच्चे की माँ बनने वाली है तो इतना बड़ा बलिदान अगर अब भी स्विकार नहीं किया तो मैं तो यही कहूंगी कि बहुत अभागा है वो जवाई राजा तुम कब आए बिटिया ने करवा चोट का व्रत रखाया तुमारे लिए पहला ने वाला अपने हाथ से खिला दो मैं खाना लगवाती हूं यहां दस्तकत कर दीजिए यह आपकी जमानत के कागजात हैं इतने सारे रुपों का इंतजा मानने कहां से किया यह जमानत मा जी ने नहीं दी है फिर इन्होंने दी है मिस्टर रवी वर्मा इतनी बात तेरे समझ में नहीं आती वकील कि सत्य प्रकाश के खांदान में कोई रिश्वत नहीं लेता यह रिश्वत नहीं है मेरी गलती का छोटा सा जुर्मान है बाकि जो भी और सजा तो मुझे दोगे मैं उससे सर जुका के कबूल कर लूँ हुआ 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 है कि मैं तुझे बहुत बुरी मौत मारूंगा तुझे और इस बात दुनिया की कोई तुझे मुझसे नहीं बचा सकती अग्ट ठीक है नशा हुआ तो सिर्फ एक रास्ता है तेरे बचने का घुए जय ना चाते क्या मुझे भी इन सलाकों के पीछे मरवा दे जिस तरह तुने मेरे बाबुजी को मरवाय था सद्यप्रकाश जी की हत्या मैंने नहीं करवाय थी मेरी बात का यकीन करो प्लीज तू मेरी बात का यकीन कर वकील अगर मैं मर गया तो तू जी गया अगर मैं जी गया तो तू मर गया ओव माध या ए ये क्या बेव को फिए दुश्मन को छरवाने का क्या मतलब दुश्मन वो हमारा नहीं हम उसके दुश्मन हैं क्या उसने हमारा नुक्सानलAnben कि अ कि हमने उसका नुकसान किया है क्या वक्वास कर रहे हो तुम क्या सोच कर रहें कि जमानत कराने कही ते जब कि अब भी हो तुमारी जान लेना चाहता है मैंने काम ही ऐसा किया है दिमाग खराब हो गया है तुम्हारा दिमाग खराब नहीं दिमाग तो सही हो गया है मेरा मैंने तैय किया कि जितने भी पाप लोगों ने मुझसे करवाए हैं उसका मुआफ़जा खुद भी भरूँगा और दूसरों से भी भरूँगा और उनमें से एक काप भी तयार रहेगा तुम सिंघाल से बात कर रहे हो सिंघाल से बात कर रहे हो तुम अपने ससुर से बात कर रहे हो तुम आप मेरे ससुर थे लेकिन आज जब काजल नहीं रही जिसकी वज़े से रिष्टा था तो अब आप मुझे इस रिष्टे की दोहाई मत दीजे बहुत सबान चल रही तुम्हारी दो ठकीकी नाशने वाली ने दिमाग खराब कर दिया है अब वो मेरी पत्नी है इसे साथ से जिस घर में आप इस घर में दो इते मेरी भी लगाई हुई है तो निकाल दीजिए अपनी इते तुम्हारी दोईटों की वज़े से मेरे सारे घर में बद्दू फैली हुई है लावे डोंच शाउट मिस्टर सिंगाल इससे पहले कि मैं कुछ कर बैठूं किराब अधाउस किराब स्वांग रचाकर भले घर की आउरत बनना चाहती है आखिर चला दिया चकर उस बिचारे रवी पर कम साथ बाजारू आउरत हम बाजारू आउरते सेट तुम जैसों की घरेलू आउरतों से तो बहतर है न तुम तो अपनी ओरूस से कुछ भी मनलानी करते हो और हमें करते दब दिए आखिरे फेन दो रूपही देटे और तल्वे भी चाट्ते हो कम सर्फ अपनी क我就 अपनी हूह आउकात से बहार मेरे बारे में राम कसम अगर पूरे बाजार में इसी चड़ी से मारते मारते तेरे घर तक ना ले गई ना तो कच्छी नाम नहीं मेरा अगर हिम्मत है तो बोल बोल कर दिखा मैं मूह ही लगना चाहता तुम जेसी औरतों के अरे सेट औरतों को पाउं की जूदी समझ ना छोड़ जिस दिन सर पर पड़ेगी न तो बेभाव की पड़ेगी बात करता है साला अरे अवकात ही क्या ससरी कि कहो तो जान से मरवा दे जाई उसे जाचीट नहीं होगी उसके लिए उसे पिर उसी नाली में जाना होगा पोटी पोटी पिकेगी उसकी कि सब्सकत कर रिंग रिंग कर वसल और उस पाथ को वो सदा ठीको की उसके लिए करतिया है बंदूबस्त उसका किया। सब्सक्राइट ऱाम जाना है पान became i jana मैं खिलाओंगा तुझे खेल . मैं बोलू , अरे नास पीटी सत्या नास हो तेरा ताने घर बसाने के लिए भेजाता सूच्प लिए घ्जाता अब इसे हराम का बीज वर्ली आपेट में आ रहें ,घबरदार माई , इसे हराम का मत केना , मैं हूं हराम की तो मैं हूं क्योंकि ना तन्य पता है ना मने पता है कि मेरा असली बाप कौन है ये तो एक शरीफ इंसान का बच्चा है जिसने प्यार किया है मुझसे प्यार करें है तन्य घरवाली समझें है अरे हराम की जाके बोल असलियत बता के तुझ धंडे वाली है नाचने वाली है तब देखू कितना प्यार करें वह तुझे हराम की जाई मैं तो बोलू संता तो जैसे 25 को सीधी कर चुगाओ मैं अब तक तांगे तोड़कर डेरे में अभी डाल दूगा ना तो भी घाटे में नहीं रहूंगा अरे ना रहे ना चने लायक बीस बच्ची सदिन भूके रहेगी तो खुद ही दिमाक्टिकाने आ जाएगा अबस रखकर पगड़के तो रख पहले इस बला को नुप्टादो जिसकी बज़ा से तुका कूद रही है काट गणने काट जा मरना है के यह खेल जाओंगा तो लगतिया तरी मेरे होने वाले बच्चे की मां मैं तो बोलो ना हुकम आप कुछ ना बोलो जी तंटना तंटन तारा चलती है क्या नौ से बारा ये ले नहीं ये ले जाओ सम्हालो अपना ये घर अपनी दुनिया माम्मी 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 आप में कभी माम चौड़ कि ज्याना ममी में नहीं रह सकती इपटे ऐसंसद्र सब्स्ट्रों बेशिटकर ये मीठी अपयों टे जिन्यांसे गश्यवेश्यों आप मिस्स सद्य प्रकाश ने जेल में आत्म हत्या नहीं की थी उनकी हत्या करवाई गई थी और में इन सफेद पोशों के काले कारणामर को सारा कच्छा चिठा खल अदावत में खुल कर रख दूँगा पूरे सबूतों के साथ यह नहीं हो सकता है रवी के पास हमारे खिलाफ जो भी सबूत है वो खत्मों में चाहिए सिंगाल साथ हमने तो रवी का पूरा ओफीश चान मारा लेकिन हमारे फाइले हमारे काज़ा ओफीश सब गायब है कहिए हमारा नक्षा नक्षा नप पलट जाए कि तो कि तो कि तो कि तो तो प्याओ गवीश से एले नक्षा जेवा हमारे कि पना नक्षा जाँ़िए प्राइब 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 प्राइ करन भाया ने पुलीस की हिरासत से भाग कर अच्छा नहीं किया खत्रा और बढ़ गया है हाँ खत्रा तो बढ़ गया है क्योंकि रवी वर्मा करन के पिता जी का केस फिर से खुलवा रहा है ताकि उन्हें जूटे कलंग से मुक्ति मिल जाए अगर ऐसे भी कहीं करन नहीं नही दुखने तो वो उसे जिन्दा नहीं छोड़ेगा है कि अधिर कि अधिर कि अ जाल जाल दे रहे हैं कि अधिर आप तो कि दूआ थाइव हूं पुद्रा थाइव कि अगया है हुआ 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 है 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 मैंने कहा था ना वकील मैं तुझे जिन्दा नहीं चोड़ूगा में करन मार डालो मुझे मुझे मार कर तुम अपनी पिता की मौत का बदला तो जरूर ले लोगे लेकिन मेरी वज़े जो दाग उनकी चरित्र पर लगा है वो तो वहीं मिठेगा उसी अदालत में जहां वो ल हसके कबूल करनों हां करन रवी ठीक कर रहा है यह अदालत में उन्हीं लोगों का भाड़ना फोने जा रहा है जो तुमारी पिता की मौत के विज़ेमेदार है और वो लोग इसे अदालत तक पहुंचने नहीं दे रहे है चल अदालत दुनिया की कोई भी ताकत तुझे बहे जएख़न दुझे अज़े में भी जर्चा रहा है नहीं जुझे तुमारी कोई अर्चा लुझे ताकत वाहा जोगों अजके अविदाल इस अर्चाइएवड़ना यह जड़एवड़ना झालत चालत आ़ जबहुश रहाँ! पास पास रुख जाओ रुख जाओ पाफी बाबू रुख जाओ यहां तक आ गए है बहुत आ गए अब इस रेखा करते हो और इतना भी नहीं जानते कि जब रावन को जलाया जाता है तो इसके साथ-साथ कुम करन और मेगनाथ भी चलकर खाक हो जाते हैं पता था मुझे पहले से पता था कि अच्छी तरह से समझाने पर भी नहीं ना समझेंगे आप इसलिए दूसरा बंदोबस भी किया हुआ है हलो लीजे सुनिये अपनी पूजा बीटिया की प्यारी प्यारी आवाज सुनिये सुनों हलो बेटा चोड़ बच्ची को कभीने अग की पूजा बिटिया अनी हाँ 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 अराम जादे तू क्या समझता है कि तो मौत का नंगा नाच नाचेगा तुम्हें डर के अपनी रादे बदल लूँगा यू बास्टर्ड नहीं हाँ हाँ हे आसजों होuine और जुक्तियों और में है कि वीनलुन है Harmonia आज कमिशनर सत्व परकास को चरितरवान साबित करके मिस्टर रवी वर्मा क्या हासिल करना चाहते हैं जबकि ऐक दिन खुद इसी अदालत में खड़े होकर इन्हों ने कमिशनर सत्व परकास को रिश्वत खोर साबित किया था और हमने इनकी जोर्दार दलीलों पर तालिया बजाई थी काश आपने वो तालिया नहीं बजाई होती कि काश जिस दिन मैंने पहली बार जूट को जिताय था और सच को हराय था लोगों ने तालियों के बजाए मेरे मूपत थपड मार दिये होते तो आज यह नौबत नहीं आती और अब तो यह आम बात में लॉड कि आज आदमी पर पत्थर मारे और वो वो उधर जो मेरी मा बैठी हुई ना जट साव उसने मुझ से कहा था कि उस देवता को पत्थर मानने वाले हाथ लोगों के नहीं थे मेरे थे और उसने बिल्कुल ठीक कहा था जट साव ठीक उसी तरह है जैसे सत्य प्रकाश जी का कतल फासी के फंदे से नहीं हुआ था उसकतल के असली मुझरिम वो थे जिनोंने फंदे बनाने वाले हाथों को खरीद कर उनका खून करने के लिए भेज दिया भाशन बहुत हो गया मिस्टर अगर आपके पास कोई नाम है और उसके खलाब कोई सबूत है तो पेश कीजिए वर अधिर प्रबी क्या बात है कुछ ने है सोच्राव धर्म इनसाफ और सचाए की लड़ाई में गुरुओं ने भी अपने बच्चों को कुर्बान कर दिया था कि देखता हूं आज उसके अधालत में मेरी कुर्बानी क्या रंगदा थी है अ है सब्सक्क्क बावराओवगण देला चोनल मिल diminish वुनल पुजा पुजा पच्छी को अदालत दे जा ये अदालत शरमसार है क्योंकि इस अदालत ने कमिश्णर सत्य प्रकाश जैसे नेक सच्छे इमानदार इंसान के चरित्र पर दाग लगाया हम उनके मर्नो प्रांथ उनसे शमा याचना करते हैं और कभूल करते हैं कि कभी कभी कानून भी अपराधियों की चालाकी में उलजकर गलती कर बैठता है अदालत ये हुक्म जारी करती है कि कमिश्णर सत्य प्रकाश के खून के इल्जा में तेजेश्वर सिंगाल को फौरण हेरासत में लिया जाएं और इन पर बाकी मामलों के मुकदमे चला जाएं रभी पूछा अब कि इंस्पेक्टर पापा आगे मत बंढ़ना कि आप आगे साथ चाओ चाओ कि आगे सेटाओ अजिए अगे सेटाओ अगे सिंगाल बंढ़ना अगे सिंगाल के आपको कामीन केहाले कर दो तुम यहां से बचकर नहीं जा सकते होच करो मैं कहता हूँ हटजा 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 लड़के गोली मार दूगा हटजा इस्पेक्टर बंदूग फ्लैक दे और अपने आपनों से कह देगे बैटजा इलीची चलिए करन भाया मेरा हिसाब भी तुझ पर बाकी है वकील हां मुझे याद है लेकिन इसके लिए तुम्हें जेल से चूटके आना पड़ेगा और तू क्या समझता है कानून मुझे छोड़ देगा नहीं हां छोड़ भी सकता है बशर्थे तुम्हें कोई अच्छा से वकील मिले जिस सांस को मैं बजा नहीं पाता उसे तोड़ देता हूँ बहुत हो गया शास्त्री संगीत अब हम इसे रैप सुनाएंगे रैप देखान जंचा आग एप सरी कर सामनी अगा नहीं हो तुम्हें को ममें अ कील जिए यूएंग-छूदकर गुंदेमा वालियो के वो लगिंगे क्या आओ नहीं ड़ुत आप सुनाएंगे तुम्हें दश्नकर मुझे अच्छाएंगे ओखरे भाई माउ mini गजने हूँ이? है इसी जर बत्चाहं गाई हृुँशी हfive क्रप्चाह गए ऑने जोड़ा हमारा चंकरी को! बॉट! ए मैं! क्या हिजलारो का माफिक देखता ए! इस बस्ती में कोई मरब शेरी क為什麼.... ए ये मूज़िक कई सने भंड किया? कि जाख गळाए एप है कि बाहर जाए एच्चच्च्च?! मुचर κेगागा बकलाए ऋहीरी गण!! अजे.. मार ओए से! करigorjer ओए से! झाल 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 इनी हाथों से चुआ था था तुने उसे लास मुझे दिखा देता ना, तो उसके वज़न जितना सोना तेरी घरवाली के बदन पर सजा देता मैं. कहा है वो? लाकब में. लाकब काल! बहुत कर्मी है तेरे खून में आ. मेरी कर्मी का नमूना तेरा भाई देख चुका है. हात बन लें, वरना तेरी सेवा भी ज़रूर करता है. अरामजादे वो छ्छिनाल तेरी कौन लगती है? कौन लगती है तेरी वो लखे लिया बहन! जिसके लिए तुन्हे मेरे भाई को मारा! मेरे भाई रहां तुन्हे भाई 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 भाई! ये पुलिस टेशन है भवानी सिंग, तेरी रखेल का घर नहीं, जहां तू मनमानी कर सके, तू नहीं जानता इसी भी, इसने मेरे भाई पर हाथ उठाया है, भवानी के भाई पर, नहायत भेवकूफो तूम, जिसे लातों से मारना चाहिए था, उसे हाथों से क्यों मारा, जिलामान, शेर के खराटे भाउकते हुए कुटे से ज्यादा खातरनाक होते हैं, मैं चाहूँ तो इसी वक्त तेरे हाथ तोड़ सकता हूँ, यह खाब तू बहुत दिनों से देख र चला न जानते हो, और हम हत्यार, बहुत जल्द तुम मेरे निशाने पे आने वाले हो, गोलियां बरबाद करेगा तू, बुलिट प्रूफ जागेट सरकार सिर्फ मंत्रियों को देती है, पुलिस अफसरों को नहीं, नहीं जिच सकता तू मुझ से, नहीं जिच सकता, क्यों मूतों के हाथ्यार से लड़ी जाती है शवचनाट। तुम्हारी हर छोटी से छोटी हरकत और बड़े से बड़े गुनागी फाइल तेयार कर ली है मैंने। और बहुत जल्द वो फाइल चीफ मिनिस्टर साब के सामने पेश करने वाला हूँ। उसके बाद तुम्हारे जिस्म से बुलट प्रूफ ट्यकेट तो क्या। तुम्हारी खाल तक उतार ली जाएगी। जिस दरखत की जड़ में साम का बिल हो परिंदे उसकी शांखों पर घोसला नहीं बनाते है सीपी। खोल दो इसे। सर्थ, नमस्ते सर्थ, नमस्ते, कहिए। हम अजे की जमानत के लिए आये हैं। उसकी कोई जरूरत नहीं, तुम जा सकते हो अजे। थैंकिय। थैंकिय। शर्मानी चाहिए तुम्हें। अजे बाबू, मेरी बेहन की रक्षा करके आपने जो हम पर आइसान किया है, मैं उसे जिंदगी भर नहीं बुला सकता। इसमें आइसान के क्या बात है, नारिय सिवा तो परमधरम है गुरू का, इनके दिल में औरत के लिए अलग ही जगा है। सुनिए, जरह मेरे साथ अंदर आईए। तुम नहीं, उठिये न, सुदा तुम भी आओ आप लोग के साथ चाह बीजिए, मैं अभी आया। पकलो, चल्दी चलो, पता नहीं क्या समझ रखा इस खर को, हाँ? क्या है कुछ अलग स्पेशिल बना रहे होंगे, यह औरते जो है न, हमारे हाँ, बड़े गरीब है, पर दिल के बहुत अच्छाए। मैं सरसा बाहर क्या गई, कि तुमने इन गुंडे मवालियों की महमानदारी शुरू कर दी, हाँ? यह तुम कैसी बाते कर रहे हूँ, वो तो भला आदमी है। अरे भला आदमी होगा तुम्हारे लिए, मेरे लिए तो जैसे वो गुंड़ा वैसी यह गुंड़ा अरे आइस्ता क्यों बोलू, मुझे किसी का डर है। अरे तुम्हारी बहन ने तो वैसे ही मेरा जीना हराम कर दिया है। कल इसकी वज़े से भवानी हमारा घर जला देगा, फिर किसको बैसकी चाय पिलाओगे। अरे यह तो छड़ी छड़ांग है। इन क्या भरोसा, कल दूसरी गली ना अप लेगे। लेकिन हमें तो इसी बस्ती में रहना है। अब खरी खरी मेरा मूझ क्या देख रहा हूँ। अरे भवानी के तो हाथ पैर जोड़कर हम माफी मांग लेगे। लेकिन इन गुंडे मवालियों को तो यहां से दफा करो। अचा बबा, ठीक है, मैं सब समझा लूगा। क्या, मैं कहती हूँ, अकल कब आईगी। कब तक मिट्टी के माधो बने रहोगे। तो कान खोड़के सुलो। अगरी, ने मारी कुरी कानी है, तो कान खोड़के सुलो। साले शरीफ, लुग! साले शरीफ, लुग! जाग रहे हैं अभी तक! मिसस डेविट की बत्ती? कौन है? अजय तुम? क्या मैं? तुम दारूपी के आया? इतना रात को कोई शरीफ आदमी ऐसा दारूपी के आता है क्या? शरीफ, शरीफ कौन है मिसस डेविट? अप उन तो गुंडा है गुंडा, शरीफ लोग उस घर में रहते हैं आपको यकिन ने आता? बतार! शरीफ लोग बाहर निकलो! बाहर निकलो तुमारी इसद के रहते हैं उठोजी, उठोजी, देखो वो गुंडा ममाली डारूपी के समाशा कर रहा साला, समशतर क्या है अपने आपको? क्या है तुम? हम बोलता है तुम उपर चलो हमना पर चलो मैं उपर चलो ये लोग आपको घर बुला कर बेहशत किया गाली दिया साला हम लोगों को उपर में चलो न मैं को अपन ये लोग की चत के नीचे ता जो सुन लिया वरना बताता है ये लोग को आपन चीज क्या है ये सब तुमारा की अधरा है हरी जा कि समझाओ नो उसे मैं कै समझाओं सोजा भी अगर फिर से बेहशत किया या गाली दिया ना तो बाग कसा मंगार लगा डालेगा सारी बस्ते को जड़ा कर राट कर देगा आपूश साला एक शरीफाद भी रही बचेगा इस बस्ते को अजे अजे उठा मैं इसको समझ के अजे यू सुपिड नशा उत्रा के और पानी मारने को मंगता है वो क्या है मिसस डेविड शामका कल बाल कुछ नी अब बीच यही इस टाइम को हमारा घर खाली करो एक मिनिट भी दर रुकने को नहीं मंगता है और यह लोग पकड़ो अपना पैसा तुम क्या समझता है हम पैसे काम होता जै आरे वो तो टोनी का बचा हमारा हाथ जोड़ा हमारा पाउ में पड़ा कई इसको इधर में रक्खो ताब जा के हम तुंको रखखा और तूम स manufacturers najwię एक्षा बस्ती में भॉंबा भॉंबा करता है? अरे छोकरी का हिज्जत क्या बचा है? अक्षा बस्ती का हिज्जट उतारेगा तूम? ठीक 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 भोला तुम इसको, आध कापका paper में headline पुरहाई। इसकी आध को जारूबा का भॉम भॉम किया है। अरे मैं तो बोलतो हुआ इस आदमे को बसने में क्या, बंबे में नोइंट्री करने ना मंगता है, तु समझते क्या अपने आपको, शिस्टर को आइरान का है, अभी इसका सुटके स्प्राइकर के लाता हूँ और इसको सेजन में छोड़ के आता हूँ मैं, अभी आता हूँ म तूस किदर में जाता हूँ मैं, ये बाल्ती रखेगा, सुटके भर के लेके आएका और इडियएट, तुम्हारा बाप का राज चलता है, फादर का राज चलता है, जब जिसको मर्जी लेके जाएगा, जब जिसको मर्जी ही लेके जाएगा हाँ, मगर सिश्टर, तुमने जबना इसको गर्मेन रखेंगा. बोला तो क्या हुआ, यह इसा काम का को करता है? अरे यह हमको Mrs. David, Mrs. David बोलता है, लेकिन हम तो इसको आपना बेटा का माफिक मानता है! और क्या माग क्या बेटे को गुस्ता नहीं कर दे कू सकता है? Mrs. David, बिल्कुल कर सकता है, चाहे तुमार भी सकता है, लेकिन अगर बेटा माफी मांग ले तो Mrs. David, I'm sorry God bless you मैं कल रात के लिए बहुत शर्मिनदा हूँ, देखिये, अगर मेरी जगह कोई और होता, तो क्या करता आपकी भाबे की बाते चिंगारियां बनकर मेरे दिमाग में सुलग रही थी सोचा था शराब से बुझा लूगा लेकिन सब कुछ उलट-उलट हो गया कल नशे की हालत में गिर के थे आप अशा तो एक बहाना था, गिरा मैं कई बाहर हूँ तो आप समझ जाईए मेरे संबलने ना संबलने से किसी को क्या फर्क पड़ता है और अगर फर्क पड़ता हो तो एमेन, हम तुमको माफी मांगने का वास्ते इधर में भेजा और तुम स्टैचू का माफी खड़ा है चलो माफी मांगो, come on माफी तो यह मान चुके है लेकिन माफी तभी मिलेगी जब यह वादा कर लें कि आज के बाद शरब को कर भी हाथ ने लगाएंगे बोलो हाथ लगाएंगा नहीं ओ, वो ECP का अदमी आया था, बोला तुमको घर बेजो, अर्जेंट में काम है ECP? साहिब, आपको मिलने को कोई भवानी साब आया है भवानी? मेरे घर पर आने की हिम्मत कैसे की उसने? ठेरो हमारी बात हैं घर की चौकट के बाहर ही हो तो बेतर है सुना था दो दर्वाजे किसी के लिए बन नहीं होते है एक अस्पताल का और दूसरा पॉलिस का लेकिन ये मेरा घर है और इसी घर की चौकट पर लिखा है वेल्कम यानिकी स्वागतम नमस्ते इजाज़त हो तो मैं अंदा जाओं नमस्ते भावी जी नमस्ते मैं जगपती भवानी जिक्र चलता होगा कभी कभी मेरे नाम का इस घर में सिर्फ बने लोगों का जिक्र होता है देखा बाबी भी नाराज आप भी दुकी और मैं भी परेशान और इस अब किसके वज़े से सिर्फ उस लड़के आजे के वज़े से जो ना आपका कुछ लगता है ना मेरा वज़े वज़े वो लड़का नहीं तेरे कर्म है भवानी जो तुझे मेरी चौकर तक खीज लाए अरे हाँ राद बार मैं भी यही सोचता रहा कि बदनामी के इस दाक को किस तरसे दोया चाए और अचानक मुझे यह खयाल आया कि पैसा वो साबुन है जो बदनामी के हरता को दो सकता है और यहीं सोचकर मैं साबुन नहीं पूरी वाशिंग मशीन ही उठाकर ले आया जी हाँ बड़कलाल जी साब ले आओ चलो उठाओ चलो यहां रग दो बाराल किया तुमनों जाके बाहर बैटो चलो चलो मैं आदे इस बकसे में इतने रुपए शिवचरण शहाद कि आप जिस थाने में काम करते हैं उसके सामने आप पचास माले की बेल्डिंग खड़ी कर सकते हैं जिसकी छट से आपका फुली स्टेशन माच इसकी डिविया नजर आएगा सबसे पहली बात इस घर में सिगरट पीना मना है और दूसरी बात गंगा बाई जी साहिब गंगा बाई ये साहब बकसा भर के नोट लाएं मुझे रिश्वत देने के लिए तुम इन में से जितने नोट लेना चाहो ले सकती हो सोच क्या रही हो साहिब मैं इस घर में 11 साल से काम करती है आप पुलीस में इतने बड़े अफसर है कभी-कभी मेरे को दो-दो महिने के बात पगान मिलता है फिर इतना बकसा भर के नोट तो हराम की कमाई होगी न साहिब मैं जूटे बरतन मांचकर अपने बच्चे लोग को दो वक्त की रोटी खिला सकती हूँ लेकिन ऐसे हराम की कमाई पर धुकेगी भी नहीं सुन लिया भवानी जिस पुलिस ऑफिसर के घर में बरतन मांचने वाली का जमीर इतना बुलंद हो उस ऑफिसर के इमान की क्या कीमत लगाएगा तू उठा इस कच्रे को और दफ़ा हो जाई यहां से वरना रिश्वत देने का एक और चुर्म तुझ पर लग जाएगा इस वर्दी में बहुत कर्मी होती है शुचरण साहिब इसलिए समझदार अफिसर रिश्वत के छीटों से इसे ठंडा करते रहते हैं वरना ही पहनने वाले को जला देती है तो फिर इस वर्दी से दूर ही रहना भवानी क्योंके इस वर्दी के अंदर बारूद से बना हुआ जिस्म है अगर उस जिस्म ने आग पकड़ ली तो वो धमाका होगा कि तेरे जिस्म के चीतड़े चीटिया तक नहीं धून पाएंगी अब जा मंदर में जाकर अपनी जिंदगी की दुआ मांग क्योंके मैं तेरी पाइल चीफ मिनिस्टर साब के पास लेकर जा रहा हूँ गुद लुक गुद मॉर्णिंग सर्व वड़िस गुद अबाउर दिस मॉर्णिंग हाँ तुम्हे नौ बजी आने को बोला था और अभी आ रहे हो सर वो क्या हुआ के देखो जिंदगी में थोड़ा सीरियस होना सीखो मैं जल्दी में हूँ सुमित्रा से जाके मेरो वो तो मैं सब कुल समझादेगी ओकी सर जाए भवाने चलाओ टॉक्टर साब कैसे हैं वो बस समझ लिजे के मौत के मूँसे वापिस आ गए है लेकिन अभी उनकी हालत नाजुक है खत्रे की कोई बात नहीं है हलो भवानी साब आपके लिए बुरी ख़बर है ACP शूचरण बच गया पान सर नए बटुकलाल तुझा ACP की खैरियत पूचने हस्पटाल जाना है सुनिये मुह खोलिये सुमित्रा तुम्हारे नसीब में मेरे साथ दुख जेलने के कुछ दिन और लिखे हुए है छी ऐसे अशुब बाते मत किजी देखना आप बहुत जल अच्छे हो जाएंगे बिलकुल ठीक कहा आपने भावी जी कुछी दिनों में जाएंगे वैसे जो कुछ भी हुआ अच्छा नहीं हुआ बाबी जी मैं तो कहता हूँ इस मामली की इंक्वाईरी उपर से होनी चाहिए दिनधार एक पुलिस आफिसर पर जानने हुआ हमला ची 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 शरम की बात है वैसे मेरे लाए कोई सेवा हो मॉनिंग सर आओ आजे सर मैंने अभी भवानी के पी-ए को जाते हुए देखा वो यहां आया था हाँ देखने आया था कि मैं जिन्दा हूँ कि मर गया इसका मतलब आप जानते थे कि आपको मारने में इन लोगों की साज़श थी और कौन हो सकता है तो फिर आपने इन लोगों को गिर्फदार क्यों नहीं किया क्या फाइदा वो अदालत में थावित कर दे थे कि इस हादसे में उनका कोई हाथ नहीं है उनके खिलाफ कोई गवाही भी नहीं देगा और फिर हमारे पास कोई सबूत भी तो नहीं है द्राइवर जल्धी चलू साथ साथ या आपका पान का ढप़ा मैरे ने मैरे ने कर दो कर दो कर दो तेरे लिए दो बुरी खबरे हैं भवानी एक ACP साब बच गए और दूसरी अब तेरा बुरा वाक शुरू हो गया बंच कर फ दिन कर ए हं बगुम कर दो कर दो नब खिया एक को अ अब पना खर दो कर दो कर दो कर दो कर दो वर्दान! अर्दादे दर्वादा खूर इंस्पेक्टर मर्दा दर्वादा देखा, यही है वो हराम जादा जिसकी वज़े से तुम्हारे साब जिन्दगी और मौत से अकेले जूज रहे आज वो इसके जुनून का शिकार हुए कल तुम्हारी बारी हो सकती है और यही होगा एक दिन क्योंकि मुझने मुझस साब की तरह होता है जो भूग लगने पर अपने बच्चे तक निकल लेता है तुम लोग तो फिर भी गहर हो पाप की उम्र बहुत लंबी होती है साब लेकिन पापी की उम्र बहुत चुटी मैंने जादा किताबे दो नहीं पड़ी साब लेकिन जिंदगी ने इतना जरूर सिखा दिया है कि हाराम की आयाशी से इससत का फाका कहीं बैतर है इस वर्दी के आबरू और निला मत करो साब आप इतने मौताज नहीं कि ऐसी रोटीना कमा सको जो इमानदारी के आटे से बनी हो और सच्चाई की आज पर पकी हो कोशिश करके देखो बहुत सकुन मिलेगा तुम अपने आपको समस्ता चाइम है तुम वो बवानी का घर में घुचके उसका लोग कुमारा उसको मारा उसको घसित के कुटा का माफिक पुलिस सेशन लेगया हम मानता है मानता है कि वो बहुत खराब आदमी लेकिन तुमको ये सब लफ़ने में पढ़ने का क्या जरूत है अगर तुमको कुछ हो जाएंगा तो तुम नास्ता किस्ता किया के नहीं अरे तुम चोकरा लोग का ये इस मुसीवाद है तुम बैठो हम चाय पाव लेकिया आता है आज अज एक गिला जूस भीता नहीं कि तुम लोग का जुलाब जूस जाता है हमारा देविद खाने का बहुत शौकिन था इंका कड़ी भी हमारा देविद को बहुत पसंद था बांगणा फ्राइड लाल चतनी का साथ क्या देखता है तुमको मालू में यह क्या है यह ना डेविद ने हमको सबसे पहले यहocy किफ दिया हूथ लोगता चैणियों अच्छा आज हम तुमको एक बात बता ही कि हम लोग करना का मिस सर्विस करता हूथा तो जिस बस स्टॉप से हम सर्विस का लिए बस पकड़ता होता, उसका बिल्कुल ओपोसित में, देविट का बेकरी था, वो उदर से रोज आपन को देखता, आपन को लाइन वारता, ने से आपन को भी अच्छा दा लगता था वो, लेकिन आपन काय को बोलेंगा पहले उसको वाना मंगता है कि नहीं, है ना, है कि नहीं, उसका बाद में क्या हुआ मालूम, एक दिन सुबू सुबू हम खड़ा था, तो हमारे आजु बाजु में कोई भी नहीं था, हम अकेलाश था, उसने भी उदर से देखा और चांस वारा, उदर से उठा, और उठके हमारा बाज इसके बाद ना, हम घर पहुंचा, घर पहुंचके हमने एक गिफ रखा, हमको बहुत क्यूट लगा, और यह देखा, इसका पिछु में क्या लिखा है, I love you, अच्छा एडिया है ना, पटाने का, अगर लाइफ में तुम्हारे को भी किसी से रुमाइंस हो जाएंगा, और वह हमारा डेविद का इडिया वापना, बेस है, फटाक से रुमेंस और जटाक से शादी हो जाएंगा, जाएंगा मुखदर बन चुका है, अगर तुम मेरा साथ हो, तुम मुखदर बदल भी सकता है, लाशों के मुखदर नहीं बदला करते हैंचे बाबो, तुम लाश नहीं हो सुदा, एक जीती जाखती लड़की हो, जिसके सीने में तिल भी है, जस्बात भी, और अर्मान भी, हाँ, और आशिक के साथ रचाई रास लीला देखो, क्यों मेरा तमाशा बना रही हो भावी, तमाशा तो तू बना रही है कल मुखी, अरे शर्म की गहने तो तुम्हे बहुत पहले उतार दिये ते, ये शरीर पे जो दो चार कपड़े बचे है इन्हें भी उतार दे, ताकि ये तेरी तू चुपो जाओ, मैं तू छाती छोक कर कहूंगी, ये सब तुम्हारा की अधरा है मिस्स डेविट, और रखो इस गुंडे माली को अपने घर में चो दूसरों की बहु बेटियों को बतकार बनाए, अरे तुम्हारा क्या है, तुम्हारा तो ना मिया है ना बेटा ना बे जो जो रो, हमारा इस पहिंग एसको, जिसने तुम्हारा छोकरी का इज्च बचाया, वरना आज कि दर में मूह दिखाने का लायक नी होता था। उस भेरी के मुं से बचाया, हमारा पहिंग एसने। हा, भेरी के मुह से बचाया, और अब खुद मुं मार रही है। यह बपाद, यह सुब सुनने से पहे हुआ मर के रही है पागल हो गई हो तुम, आत्मत्या करना पुष्दली है और मैं दुनिया वालों को तुम्हे कायर कहने का मौका नहीं दूगा मैं पुछता हूँ कौन्सा पाप, कौन्सा गुनाखिया है इसने किस जुल्म के सजादी जा रही है इसे, क्या एक विद्वा को दुबारा जिन्दगी बसाने का हक नहीं क्या उसे भी हस केल कर जीने का हक नहीं अगर ये समाज इसे इस बात की इजासत नहीं देता, तो ठोकर बाता हूँ मैं इसे समाज को आज मैं सब के सामने भगवान को साक्षी मान कर इसे अपनी पतली बनाने का एलान करता हूँ A.T.P. सहाब, A.T.P. सहाब, A.T.P. सहाब, देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है चल्दी आईए और हमारी इज़त को लुखने से बचाएए A.T.P. सहाब, देखिए, ओ कमीना क्या गजब ढारा है एक बिद्वा की माँ में सिंदूर भर रहा है रुक जाओ, A.T.P. मैं कहता हूँ, रुक जाओ तुम जबरदस्ती इस विद्वा की मांग में सिंदूर नहीं बर सकते A.T.P. सहाब, या तो ये सिंदूर सुदा की मांग भरेगा या फिर मेरा हाथ कट कर समीन पर किरेगा देखो आजये, मुझे मजबूर मत करो, फिंग दो इस सिंदूर को आप अपने फर से मजबूर हैं और मैं अपने बचन से इडन से झाँद़ वा इस वा नहीं झाँद़, और मैं आप वाम पution दो नहीं, या और मांग में सिंदूरे लुट से, इस लुट, अभर Vari हा दो operate शाबाश पिटे मैं तो तुम्हें आजमा रहा था आज तुमने यकीन दिला दिया कि तुम्हारे हाथ दूसरों पर उंगलियां उठाने के लिए नहीं बलके किसी की जिंदगी सवारने के लिए बढ़े हैं ये लोग क्या जानें के एक विद्वा को जीने का अधिकार देना कितना बड़ा पुन्य है भावी तो मा सवान होती है और तुम ये फर्द नहीं निवा सकी लेकिन मैं इनका पिता बनकर इन दोनों को आशीरवाद देता हूँ आज के बाद अगर किसीने इन दोनों पर आख उठाने की जुरुरत की तो वो शेव चरण का सबसे बड़ा दुश्मन होगा क्या है सर्व कमिश्टर साब ने आपके लिए इंपॉर्ण फायल भीजी ठीक है मेरा से देख लूँगा तुम जाओ सबस्टर सुपिरो सबस्टर सुपिरो सर्व थैंक यू गद ब्लस्यू मुवरा कगरू अब करें। आप बड़ा करें। पर अब पर उड़ा है वो कि लिए पज़ झाँ पर उड़ा आए है ट्रह इंए घ्रण बेश्यक्त जिसमें मिलाओ राए के तेले जैसा चाहिरे चाहि, ओचाहि, चाहिरे चाहि तुम यह क्या कर रहे हो? सब्सक्राइब? मैं हजे का दोस्त तॉनी अजे काँ है? पूरं जो गया अभी आपके हाथ आने वाला निया वो गया क्या मतलब? वो तो मोगे की तराश में था वन तुका फॉर एए सिदा सिदा बोल का आजे हम बताता है न साब जैसे तुम उनका बाप बनकर उनका शादी बनाया उनको ब्लेसिंग दिया बैसे हम उनका मा बनकर उनको हनीमन पर भेज़तिया चीत Okay I'm not eating now Look I don't I don't No Baba पिले मुल्णा पिल पिटा समल के पटना उमलो आरे Bye कौन? कौन? वो गाली में देखू नहीं वो बच्चा? इसकी तो ए छुटके, मेरी बीवी पर लाइग मारता है नहीं, मैं तो मजाग कर रहा था अंकल, आंटी बहुत अच्छी है, वीट आइस क्रीप की तरह रहा साले, आइस क्रीम खाएगा? आइस क्रीम खाने के लिए तो तारिफ कर रहा था बदमाश, रुख लाता हूँ क्या? साला जवरती वच्चा, आइस क्रीम ने करा अपना भी ऐसा होगा, क्या? शर्माती क्या है अजे, वो बच्चा खर्माता रभ रप्चा ञिर्पना रुचा वो बच्चा बच्चा वो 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 झाल वो हुआ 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 हु झाहे हुखआ है में 리 बट्चल पेखर! וצर वखवरールबबबबबबबबबबबबबबबबब कर दो कि और गज करते हुख़हई स्भ्लाबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब ठकर दोस्तिमissantiveness करने में भा कम प्रिब कर सकते हुख़़ण और न पचले खब दो… गजटों से फड़्टों से फड़ियं पार गोटूं से अन्यों से बार, को जटों से झाले। और गज़ियं पार। आजय!! आजय!! आजय!!! आजय!! आजय!! अाह... पफफफ हाह मेरा बच्चा, मेरा बच्चा, आपने मेरी गोद हुचाइब से बचा ली, आप तो मेरे लिए भगवाल, वह तैसान है तुम्हारा बच्चा, ठीक कहते हो बेटा, वरना दूसरों के लिए अपनी जान की बाजी कौन लगाता है, अरे तुम बहुत खुश नसीब हो बेटी, जान पे खेल के बजाया उन बच्चों को, भगवान हर मा को ऐसा बेटा जी, देखो अपनी जान की परवा ना करते हुए भी, इसने बच्चों की जान बजाई है, जुग जुग जीओ बेटा, भगवान, आज मैने वो काम किया है, जिसके लिए मेरा फर्ज मुझे इजाज नहीं देता, एक मुझरिम को गिरिफतार करने की बजाए, उसे आशीरवाद दे कर आ रहा हूँ, और इसकी सिरफ एक ही वज़य थी, कि एक मुझरिम के अंदर, इनसान को करवट लेते हुए देखा मैने, अब उस लड़के अजे को ऐसी शक्ती दे, कि वो सच्चाई की अरे भाई, पूजा पे बैठिये, शबून का समय निकला जा रहा है, मुझे और भी जगा पूजा पे जाना है, जी पंडिची, टोनी, जरा पंडिची का टाइम पास कर, ठीक है, ठीक है, पंडिची, आपने मुझे पैटाना नहीं, हम रमाकान गड़गड़े के पास मिले यह सब्सक्राइच थे, उनके पूजा में आपने हवन किया तुनके गारज में, है अरे बाब राजू के पच्छी से ट्रीये, आपको बड़ पन हाज़ा आपने नाम ले रहे हैं, यह जो आपने हवन किया तो भगवान को मनवा किया आपने हांडा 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 यह वहां Hero Honda का बड़ा शोरूम बनाया है वहां हवन के लिए बलाएंगे आपको हाँ बड़ी किरपा है महाराज आपकी यह तोनी बोध चालू है उल्लू बनाता है पंडित को मैं तो कहता हूँ प्रभू पंडित जी आप ऐसी किरपा यहां कर दीजिए ऐसा हवन कर दीजिए कि ह अब जो गुरू है इनके प्चीज जायरे हो जाए भगवान की किरपा से साफ ठीक हो जाए अरे भगवान की तो किरपा है पर पंडित जी क्या बात है अरे आपके हात में तो शक्तिय बड़े भाग्यवाने आप यह देखिए पांच उंगलिया पांच उंगलिया बाद इसको आप हमारी बाद दो नहां पॉलते है इसको मारी बहुत अशन घृताया कि दखेट दिए और देखिये घृट की दैट रहा था चार एर पर चुक आण में आउब अर वरली में था ओर यह जंगल में था साबजी आगे, साबजी आगे नमस्ते, good morning, sorry, आने में थोड़ी देर होगे, मैं कोई बात नी, आओ, यह दर फाइल पकड़ना Welcome, welcome, कैसा है अची? नमस्ते, नमस्ते आजये, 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 आजये लो, बैटेशी, बैटेशी क्या हुआ? रुमाल, रुमाले, रुमाले अपनापस, नेरिन ए, चलो उदर बैटेओ आजये, पंडीजी, जरू कीजिए नाराययनायनमु नम, ओम मंगलम भगवान विष्णू, मंगलम गरुड़द्वज मंगलम, पुंडड़ी, काक्षियं, मंगला स्तनोवरी यह क्या कर दिया सर आपने? एक मुझरिम जो सच्चाई के रास्ते पर चल पड़ा है उसका अतीद जिला दिया है मैंने अगर कोई इनसान गुराई का रास्ता छोड़कर सच्चाई के रास्ते पर चल पड़े तो क्या कानून उसे माफ कर सकता है? कानून से बड़ी अदालत आत्मा की होती है और आत्मा का फैसला हर फैसले से बड़ा और अटल होता है दिन दुगनी और राच चोगनी तरक्के करो यही मेरी इश्वर से प्रास्ता है समझा? लेक टोने टोने वड़ा पाओ देखो पूरा काला थेल पाओ गया ना खुद खाता है न पीता है न और और खाने देता है क्या है? चलना मत चाके दूसरी गाड़ी में देख पेट्रोल है कि नहीं? दिलिवरी देनी है हाँ देखता हू साथ 11 अगप आना दे मैं युका टका सो रहा है चल हाँ बंकर, हाँ बंकर, हाँ बंकर हाँ बंकर, भार आओ क्या हाँ पर हाथ पक्या है क्या? तकलीव है तुमको तकलीव मैंनो नहीं इस गड़ नहीं है यार क्या हो गया है? क्या हो गया है? मकानिक मैं के तुम है? पपपजी पपजी बाफ सुनी बाफ सुनी हो क्या है कि मरीज जब डॉक्टर के बाफ जाता है तो मरीज भुद बताता है कि मेरे पेट में दर्द है ज्लो जली कमा तो याउ डायवों है में, लूंटी जरी सोरके Co आ यार ये चटके दे दे के बंद भाड़ गई है याँ मिर्गी मिर्गी खोलो, जल्ली खोलो शल्ली कवा उतफियो या में लकर भर फॉर्मствен की तर है मैं भी रहाएं बंद की सबक Christian प्रिशानों की गारी यहां तक आई केसे? मैं खुद चला की ले क्या हो इसे यार आप खुद चला के लाए? जी जरा याद किए यह रास्ते में कहीं यहां आ तो नहीं गया आप नहीं यहां सवाहा नहीं पैदा हो जा अरे भाई यह बंबई है नजर जरा फिरी तुम लिंज देशी हे है आप! शैर्मानी चाहिए हम लोग को विदライ सी घारि खरिटे हैं अमारे आप गारिया नहीं बनती है अंडर घट पर ले जाता, डखेल देता, ठूएसी गाड़ी पर, अंग्रेर बने वे हैं, इंपोरेट गाड़ी हट! ये मैं की कर बैठा? शरमाणी के जी मेंगे, तूने मेरी आखे खोल दी, मैं पूरी गड़ी खोल जाँगा! गाड़ी खोल दूँगा, हैंडल लिया, इंपोरेक बह दनअगे! हैंडल ले! हैंडल, हैंडर खोल तोर। मैं चाहिए खोल तोर। तोड़, तोड़ थै एक वल को टोड़ दे तोड़ तोड़ दे, तोड़ दे इंजन के से बही, पापजी एक मिटा करा देखो इस गाड़ी का यहाँ है इंजन बाबरे वर्गे पाबजी जब पता नहों कि कहां है इंडियन न खरीदो ऐसी गाड़ी प्यारे इंडियन इसलिए कहता हूँ बी इंडियन बाई इंडियन है नव बजी काश हो है और तुम अभी तलग तयार नहीं हुआ अरे बिगिनिंग नहीं देखेगा तो मजा नहीं आएंगा ना मैं तो कब से तयार हूँ मिस्स देवेड बस उनी के इंतजार कर रहे हूँ आरे वो आने वाला नहीं है लिख लो तुम अरे सुकान सुझाने का अरे तोनी काई को फालतू का बात बोलके हमारा बेबी का दिल दुखाता है हाँ अजे ने उसको प्रामिस किया है कि वो उसको नौ बजे का पिच्छर दिखाएंगा उसको डिनर में लेके जाएंगा है ना अरे सवाली इतने उड़ता है क्यों अरे सिस्टर देखो मैं क्या और जो आदमें दिन रात काम करता है उसको क्या बुलते हैं अरे कैसा नहीं आएंगा अरे भाभी मेरे को बहुत भूख लगा पहला बेरे खाना किला दे बस कैसा अरे रुको मैं तूम किदे जाता है किचेन में टोनी को खाना देने उसको हम खाना खिला देंगा तुम एक इस बात हमारा ध्यान से सुन। हमारा डिवि utilizz था ना वो भी ICJ करता था, काम में सब कुछ भूल जाता था, सब क्मिट्मेंट भूल जाता था हम भी कमती नहीं था हम भी उसका काम पे पौज जाता था और दो चार ऐसा पौज मारता था के डिविध खallास हो जाता था जाओ उसका भी शेटेट दाउन करो, go man go, जाओ ना सिस्टर मान गया तुमको, you're great Thank you, thank you अरे अजे, तुमको मिलने का वास्ते कोई आया, हम उपर में बिठाया उसको जरा देखो तो कौन है? अच्छा मिस्स डेविड सुधा, हम उसके लिए चाई बिस्कुट बनाया है, तुम लेके जाओ क्यों शिवा, मेरे को देखके खुशी नहीं वितर को नहीं अना, ऐसी बात नहीं है तो आ, अना के गले लग जा आजा मेरे बच्चे, शिवा, आजा मेरे को बहुत कुशी हुए कि तुने घर बसा लिए लेकिन मेरे को दुख भी हुआ कि तु अना को भूल गया चल कोई बात नहीं, अब मैं तेरे को लेने आओ अपना सावान बान और मेरे साथ चल नहीं अना, अब ये मुंकिर नहीं अब मैं तुम्हारे साथ नहीं चल सकते। मजाग करने की आदत गई नहीं तेरी। अरे अन्ना की दुन्या तो बहुत उदास है रहे तेरे बगार। चल वापस चल शिवा। मेरा नाम शिवा नहीं। अब अजे। नाम के साथ साथ बेशा भी बदल दिया है मैंने। हथियार की जगा उजार और खून की जगा पसीना बहाना सीख लिया है। हाँ मेरे को मालूम है। इधर इस बस्ती में तुने एक गैरेज खोल रखा है। गाड़ी की रिपेरिंग करता है तुम। लेकिन अपन का लाइब भी कोई गाड़ी का इंजन नहीं। जो भिगड जाए तो रिपेर हो जाए। चला तो चला नहीं तो स्क्रैप। देखो अना मैं बहस नहीं करना चाहता। मैंने अपना फैसला सुना दिया है। मैं तुम्हारे साथ नहीं आ सकता। लेकिन मैं फिर भी समझा देता हूँ। अपन लोग की गाड़े में रिवर्स गेर नहीं होता। हाँ। इसलिए सिर्फ आगे बढ़ना चाहता हूँ। नहीं लोटना मुझे उन रास्तों पर तो तेरी रोने की आवाज में निकल दीती तेरी अलग से। ऐसे मरेले आलत में कोई कच्र में फेकके गयाता तेरे को। माय उटाया तेरे को। अन्ना उटा के पाला तेरे को। बच्चा जब बोलने लगता है। उसके मुझे पहला वर्ड अम्मा निकलता है। लेकिन तेरे मुझे अन्ना निकलता है। अन्ना निकलता है अन्ना इतना प्यार दिया मैंने तेरे को। और तो मेरे को बोलता मैं चले जाओ यहांसे। अरे दो वक्त जोरू के हाग का रोटी और चार रात उसके साथ सोने को क्या मिल गया। अन्ना को बोला दो, अन्ना को। मैं जानता हूं अन्ना, मेरी सिंदगी का एक एक पल तुम्हारे हैसानों का कर्जदार है। यही कर्ज था, जिसकी खादर जो कुछ तुमने मुझसे कराया, मैं करता चलाया। लेकिन अब मुझे जीने का मकसद मिल गया है। मैं जीना चाहता हूं अन्ना, एक लेक इनसान बनकर, अपनी खादर, अपनी बीवी की खादर। तो तु इसके लिए जीना चाहता है। याद कर शिवा, जिस आदमी के घर पे तुन्हे पैसे बिजवाए थे, वो कोई और नहीं, तेरे अवरत का पहला मरत था। अब तु जीना चाहे भी तो जीने सकेगा। क्योंकि जिसके मांग में तुन्हे सिंदूर बराया ना, उसका मांग उजाडने वाला भी तु है। उसका पहला पती रवी मलोद्रगा कादिल तु है। उसको विद्वा बनाने वाला तु है। उसका सुआ गुजाडने वाला तु है। उसको विद्वा बनाने वाला तु है। तु है शुआ तु। पुलिसे क्यो भाग रहा था। मुबारक हो। आप बाब बनने वाले हैं। अपनी ही करनी का भल है, नेकी और रुस्वाईयां। आप ही के संग चलेंगी आपकी परचाईयां। ए मैं। तुम काईकवास से मुझ लटका के खड़ा है। अरे तुमारी लाइफ का सबसे बड़ा गुड नियूस आज हम तुमको देंगा। तुम फादर बनने वाला है। येस फादर। और हम दादी, अरे हमारा तो दिल करता है कि जोर से नाचेंगा, गाएंगा, चिलाएंगा, कि हम दादी में... मिसिस डेवेड, हॉस्पिटल में शौर मचाना मना है। सॉरी, सॉरी। कॉंग्रेटूलेशन्स। जशन तो हम सब मिलकर कलबस्ती में मनाएंगे। मुझे हाथ में लगाया। खुन की बोहती है मुझे तुम्हारे जिसम से। नफरत है मुझे तुमसे। नफरत। इससे बड़ा वीशाब और क्या होगा मेरे लिए। कि जिसने मेरा सुहाग हुजाना। उसने मेरी मांग भरी। मेरी बतकिस्मती है ये। लेकिन क्या फर्क रहे जाएगा तुम में और मुझे। मैं तुम्हारी तरह खुनी नहीं हूँ। कैसी बुरी आलत बना ली रहे तुने अपनी। बारूत का डेर था। लेकिन अब किसी उज्डे मजार की अगर्बत्ती लगता ह। अरे जिसके वास्ते तु आपना सब कुछ छोड़ने के लिए तैयार है न। वह इस तेरी शेकल देखने के लिए तैयार नहीं है। चल वापस चल अपने दुनिया में। देख मैं तेरे को अपने साथ ले जाने के वास्ते कैसे कैसे महारती अपने साथ लाया हूं। देख। नहीं नहीं नहीं। ऐसी दुश्मनी की नजर से देखने का कोई पाइदा ने। क्योंकि अब भवानी अन्ना से हाथ मिला चुका है। और जो अन्ना का दोस्त है वो भवानी का दोस्त है। और इस दोस्ती का सुशाव दिया है हमारे आदरनिय हैं। भजन सिंखी ने। आप है राजनीती के बेताज बाश्चाह। सियासत की शत्रंच कैरम बोर्ड की तरह खिलते हैं। दौलत और ताकत का स्ट्राइकर इनकी उंगलियों में है। जितनी दर में कैरम का एक बोर्ड फिनिश होता है उससे भी कम वक्त नहीं ये किसी भी पार्टी का तकता पलट सकते हैं। वो क्या है कि शकल से मैं उतना कमीना नहीं लगता हूं। जितना मैं हूँ। बहुत सोच समझ कर राजनीती के इस गंदे में कदम रखा है मैंने। जानते हो क्यों। क्यूंके नेतागीरी ही एक ऐसा धंदा है जिसे शुरू करने के लिए ना फाइनस की जरूरत होती है ना कौलिफिकेशन की। सिर्फ कोईल सी मीठी जुबान और लोमुनी सा शातिर दिमाग चाहिए। दर असल मैंने ही अन्ना को सुपारी दी थी उस सीम को मारने के लिए। और तुमने भी कोई कसर नहीं छोड़ी थी उसे मारने के लिए। मगर सलख किसमत का धनी था बच गया। और मर गया वो जो तुमारी बीवी का पहला पती था। हमारे मुल्क में ऐसे लोगों की कमी नहीं है जो रूपए लेकर खून करते हैं। तुम्हारे पास आने की वज़े है तो सिर्फ इतनी के बंदूख चलाते वक्त तुम्हारी उंगलिया नहीं कापती। 26 जन्वरी को वही CM शहर में आ रहा है किसी सरकारी मिटिंग के सिलसिले में। और 28 जन्वरी को वापस जा रहा है। यानि 48 घंटे हैं तुम्हारे पास अपना पिछला अधूरा काम पूरा करने के लिए। यह मत समझना के तुम्हें पैसे नहीं मिलेंगे इस काम के। इतनी रकम मिलेगी जिन्दगी भर आईश करोगे आईश। यह मशीन गन दीखने में बहुत छोटी है। लेकिन इसकी गोलिया बहुत दूर तक जाती हैं बिना आवास किये। उठालो इसे। इसका गला बारूद उगलने के लिए मचल रहा है। तोज क्या रहा है शिवा। तेरा मन पसंद खिलोना तेरे सामने पड़ा है। उठाले से। उठाले शिवा, उठाले। भजन सिंग जब मैं चलना सीख रहा था, तो अन्ना ने उंगली की जगा रिवॉल्वर की नाल थमाई थी मुझे। बड़ी मुश्किल से अपने हाथों से बारूत की बदबूत होई है मैंने। मुझे दुबारा हत्यार उठाने पर मजबूर मत करना वरना, क्यारम बोर्ट तुम्हारे सामने होगा लेकिन स्ट्राइकर चलाने के लिए तुम्हारी हाथेली पर उंगलिया नहीं रहेंगी। पागल हो गयो। तुम्हें तो खुश होना चाहिए न। क्योंकि आज भी वही तेवर, वही जुनून, वही आग है इसमें। अब तुम देखना, मैं इस आग में अपनी राजनीती बुद्धी का तेल छिड़क कर इसे कैसे ज्वाला मुखी बनाता हूँ। पुड़ा दे इसे बादी, ये सब कैसे हुआ। पता नहीं, ओफिस से घर आ रहे थे जाले कारूणा कर चलीगे। एक्सक्यूज मी, केस बहुत सीरिस है, हमें दूसरे अस्पताल से सर्जन को बुलाना होगा। आप तीस-चालिस हजार रुपए जमा करवा दीजिए। तीस-चालिस हजार रुपए, इतनी रुपए कहां से आएंगे। आप पर करमत कीजिए। वहिश भाया के इलाज के लिए वामना कराज तक पेश दूगा। साब इसको मत तोड़िये साब, यह हम गरिब हो की रोज़ी रोटीये साब, मैं आपके हाथ जोड़ता हूँ, पैर पड़ता हूँ साब पिर्वानी गए लिए। कुरू, गजब होगे। बहुत गबड़ होगे। मुन से पलती को अनुन अपने गैरल तोड़ दिया। मैंने उनको बहुत समझाया, गड़ रहा है कि मत तोड़ो। कहते हैं गैर कानूनी है। महरबान कदरदान, है कोई माई का लाज जो अपने बाजू की ताकत आसमाना चाहता है। अरे है कोई जवान जो इस कॉलास से ठक्राने की हमत रखता है। अरे है कोई जवान महरबान कदरदान जो इस पहलवान को हराएगा, वो बीस हजार रुपया कमाएगा। अरे है कोई मर्द? मैं लड़ूंगा हाँ मैं लड़ूंगा तुम लड़ेगा? मैं लड़ूंगा इस मिट्टी के लाल से ठीक है? आ अंदर आ, आजा कपड़े वदल के आना इसके 35 में लेके कनलSab a text घेदे व में लोच़ंगा मननने डरी झादवचा य का लेका ओंपड़ूंगा भालवी kitty दयतो व त्रभक प्रभक क्ष mammals क्षूuin क्षू UP द wil आप पब आप क्षू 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 क्षु क्षू स만 मुआ им क्षू हाँ civush हुई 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 टेक, दो! अटो मैं अटो, देखो सिस्टर, अपने आच से देखो, देखो नहीं, नहीं, फोलें, नहीं, बेरो इदा आव सिस्टर आओ जितने के 20, हारने के 40 मिलेंगे मेरा पहलवान नहीं आरना चाहिए, मेरी इजन्द का सवाल है में हारने के 40,000 दूँगा 30, 40,000 रुपए इतने पैसे कहां से आएंगे गुरू क्या ठीक है, पैसे इसको देदेना इमेन, तुम कैसा बात करता है पूरे 40 गिन ले अब अगला राउंड पानी में होगा पैसा दे दिया है बाप, मारने के लिए नहीं, मार खाने के लिए यह deposit के पैसे आप इसकी ज़रुवरत नहीं है madam, आपके पती ने तो पैसे भिजवा दिये है, क्यों लिए आपने पैसे, जी, आपके अस्पतार में मेरा भाई मिठिया मेरे पती का, सुधा, यह कैसा बात करता है मैं तुम, पैसा तुमने दिया, आजय ने दिया, एक इच बा आजय तो कितना अच्छा चोक रहा है, तुमको तो अपना तकदीर पे नास करना मंगता है, लोग अपनों के काम नहीं आता, और आजय तो दूसरों का वास्ते अपना जान देता है, मिस्स डेविड, वो जान देता नहीं, जान लेता है, मेरे भाई की इलाज के लिए उसने कि किसका खुन बहा है, अम, हम बताएगा तुमको, बताएगा कि किसका खुन बहा है, चलाँ हटो में, देखो, अपना अंकी से देखो, कि कि किसका खुन बहाता है कि बत्ति बत्तारा कुच से अंदाता थांएगा, अपना उसा एक किसका खुन देखो, कि देखो, कि रादाएगा कि कि डर्पास्ट हएीत मैं, तेखो एक रहा है कि गहाह है, ई Bark एक, दो, ती, चार, पाट, जेस, साट, आट, नव गॉस, जित गया, मिलाट गया लिया सेटालिया आहसान, क्या समझते हो तुम चन्खत्रे खुण के बहाने से तुम्हारे सारे गुनाहों के दाग दुछाएंगे कर दो पराँ दरा मोँ है,। आज तक कभी किसी ने मेरे सर पर प्यार से हाथ नहीं फेरा मेरे सत्मों को देखकर कभी किसी ने हम दर्दी नहीं जताई हम है हम है ना पिटा कहीं को फिकर करता लेकिन एक बात तुम हमको बता यह अचानक सुधा तुम से इतना नफरत कही करने को लगा एक खुनी नफरत की ही लाइक होता है तो खुनी ? नो तुम खुनीऑ नहीं हो सकता हम्हारा दिल बोलता है यह तुम्हारा दिल बोलता है न, मिaczस डेविट क्यूंकि तुम्हारे पास दिल है, लेकिन जिन लोगों ने मुझे चनम दे कर, कचले के टब्बे में भैक दिया, उनके पास दिल नहीं था। अन्ना, जिसने मुझे पाला, पुसा, दिल उसके पास भी नहीं था। बहला, बुरा, सही, घलत, इन शब्दों कर तो माबाप बताते हैं न मिसस्स डेविट, या पर स्कूल मास्टर। लेकिन मेरा तो स्कूल भी अन्ना, सबक भी अन्ना, और मास्टर भी अन्ना। नजाने कितने खूल, कितने गुना करवाए उसने इन हादों से। और तो और सुधा के पहले पती की मौत का कारण भी मही हूँ। मैं आपके साथ नहीं जाओंगी भावी। कैसी बाते कर रहे हैं तू। आज करवाच ओथ है। आज के दिन तो हर और अपने पती के लंबी उमर के लिए वरत रखती है। और तूने वरत नहीं रखा। आपके इस सवाल का मेरे पास कोई जवाब नहीं भावी। लगता है आजय से कोई तेरी खटपट हो गई। लेकिन पगली नाराज़की का मतलब यह नहीं कि तो अपने संसकारों को भूल जाए। सच पूछ। तो मेरा वरत्ती अजय के दम से है। अकर वो तेरे भाईया की सिंदगी नहीं बचाता तो शायद तेरे भावी के शरीर पर सुहाग का जोड़ा नहीं होता। तुझे तो गर्व होना चाहिए कि तुझे पती नहीं देवता मिला है देवता है। अरे यह इच बात हम इस छोकरी को दिन राज समझाता है। कि इसका आदमी ग्रेट है। नसीब वाले को ऐसा आदमी मिलता है। कमान बेबी, अब तुम तियार हो जाओ। तुम जाओ। प्लीज मेरे साथ जबर्द सिमत कीजी। प्लीज। यह तुझी क्या हो गया अया सुधा। मैंने कहा दो neighbors अपके साथ नहीं आऊंगी। लेकिन क्यू। यह मेरा जातीमामला है। यह तुमको क्या हो गया ह्सुधा। ऐसा बात करता है आपनी भावी से। और क्या गलत बात बोला वो, तुम्हारा धरम में तो पती को भगवान मानता है और आज भगवान, भगवान, जिसे आप लोग अपनी पल को पे सजाये बैठे हो, वो मेरी पूजा तो क्या किसी के नवरत के खाबिल भी नहीं है, खिलवार हुआ है मेरे साथ, खिलवार चुटकी भर सिंदूर की जगा पापके अंगारे, और मंगल सुतर की जगा अपनी गुनाहों की रसिला बैटी है उसने, हे कुनी हे कादिले मांग भरी है मेरी, और आपके तेयसे आदमी के लिंभी उमर के लिए व्रता कुम है, और इसने तो अच्छ है कि मैं अपना अपका नहीं सुधा, कहे दे कि यह सब जूट है यही सच है भावी, ना जाने कितने लोगों के कुछ से हाथ रंगे उसके, और तो और भावी, रवी का भी खुण उसी ने किया सुधा, हम तुम्हारा तकलिफ को समझता, क्योज़के हम भी ऐसा पेत्व से गुसरा, तुमको क्या लगता हम रात दिन ये डेविड डेविड का एको करता क्योजके आज हमको हमारा गलती मालूम पड़ता है, क्यामणा डेविड का खुल का जिम्मेधर हम है हम हाँ, हम उसको बहुत प्यार करता था, शादी का बात, जब हमको मालुम पढ़ा के, हमारा डेविड एक क्रीमिनल था, वो जेल जा चुका था, बस हमारा प्यार नफरत में बदल गया, उसने हमको बहुत समझाया के देखो हम यह रास्ता छोड़ दिया, अब हम क्राइम नहीं इस नहीं किया, ऐसे इच, बिलकुल ऐसे इच नफरत करता था हम उससे, जैसा आज तुमा जैसे करता है, लेकिन उसका अंजाम क्या हुआ मालुम, हमारा डेविड ने सिउसाइड कर लिया, आत्महत्या कर लिया हमारा डेविड ने, खाली हमको बताने का वास्ते, कि अब उ जाके हमको अकल आया, खेक अदमिया ख़त दुनिया से लड़ सकता है, मगर एक आउरत का नफरत का आगे हाल जाता है, नो बेबी नो, तुम हमारा माफिक गल्ती मत करना, आज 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 एको, तुम्हारा प्यार तुम्हारा साहरे का जरूरत है, अगर तुमने उसको ठुक करा दिया, तो उसका जिंदगी तो बरबाद होई जाहेंगा, लेकिद तुम्हारा लाइफ मेरी कुछ नहीं बचेंगा, मान जाओ सुधा, अपना पती का वास्ते ना सही, उस मोटर मेकानिक का लंबा लाइफ का वास्ते दुआ करो, जो तुम्हारा होने वाले बच्चे का का वहा बाप है… करत्ष! Kदम्हां wil ओईśम्हां stop ! Kदम .. करत्ष, करत्ष,मदेद में! जोड़ा, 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 जोड़ उसका जान खत्रे में तुम उसको बचाओ, आमारा फिकर मत करो, यह सब है ना, तुछ वाँ वाँ भजन सिंग जी वाँ कई आपकी राजलिती बुद्धी को तो सलाम करना पड़ेगा अरे इदर शिवा के हाथो पुराना सियम शम्शान पहुचा और उधर आप मुख्यमंत्री पत की शपत ले रहे होंगे लेकिन बजन सिंग जी, आप इस पत पर बैटने के बाद, आपके राइट और लेफ्ट के दोनों कुर्सियां हमारे लिए खाली छोड़ देने मैं तुम लोग कुर्शी की बात कर रहे हो, मैं तो तुमारे लिए बेंच का इंतिजाम करा दूँगा बैटना है बैट जाओ, लेटना है लेट जाओ हाहा गिलाए भार हम दोग लग दो आजाए परिशटा रहां में दोंग दोर वार कर दोंगी दोर अवार भारा भारा कर दोर में दो दोंगा जोरा हूं! प्रुक जा बजन जी वाकई वही जुनून है भी तक इसमें लेकिन थंडा पड़ जाएगा जब इससे पता चलिगा इसकी औरत कहा है बोल कहा है मेरी बीवी बोल जिन्दा है हाँ भी तक जिन्दा है लेकिन मात उसके चारों तरफ करदिश कर रही है टेखना चाहता है वह मंजर अरे ने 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 आगे नहीं जाना शिवा आगे नहीं जाना इन तारों में इसना तेज़ करण डोड़ रहा है न कि इसे छुकर को लोहा भी राक बन जाएगा अजे अजे तुम क्यों हो आजे अजे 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 तेरी भीवी उस खोले में कैद है और तेरा होने वाला बच्चा उसकी कोक में कैद है अगर तु चाहता है कि दोनों जिन्दा रहें तो जाके उस सीम को उसकी जिन्दगी की कैस आजाद दे अजे जाएगे झाएगे तो झाएगे पिंदग्दान जुट्स अजे पिंदग्णा में के काएगे शि MBA इन्दा जाएगे तो जो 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 आएगे आपको मार गाल लेगी कोड़ा है। और आज वही अदुरा काम पूरा करने हाया। और आपको मार लेगी कोड़ा है। जापको मार लेगी के पुणियों। जय हमसाब जय हमसाब वार लेगी के विलाओ़ाओी। कि अजए झाय झाय तर ठाके लुग है कि अभल नाग झाय झाय झा झाय झाल कि से झाबा तॉग है कि अजए तॉग दिखा दिया ना तुने अपना स्विरूट, उठा दिया ना हत्यार, बहा दिया ना खून, तुझ से बड़ा मुझरिम तो आज मैं अपने आपको समझने लगा हूँ, जो तुझे गिरिफतार करने की बजाए तुझे आशीरवात दिया, भूल थी मेरी, जो मैं ये समझ कि एक मुझरिम के अंदर इंसान करवट ले रहा है, नहीं, आज तुने ये थाबित कर दिया, कि चोला बदल लेने से, आदमी का चरित्र नहीं बदल जाता, हाथ उठाओ, हाथ उठाओ! क्या कर रहे हो? सुरी सिर, बैमेजपूर हूँ. मुझरिम के लिए विशेश सूचना, अभी अभी प्राप्त हुए समाचार के अनुसार, मुख्यमंती श्री एल के चौधरी पर किसी ने गोली चला कर हत्या कर दी, इस हत्या के कारण शेहर में सख तनाव प्हेल गया है, दुकानी पर सराई जा रहे है, बसों को आग लगा मुख्यमंत्री और पुलिस परिस्थि को काबू करने की पूरी कोशिच कर रही है, और कातिल की तलाश चारी है, पुलिस महाने देशक का शेहरियों से निवेदन है, कि शान्ती बनाए रखे और पुलिस को सहयोग देए अजए, रपसचाले जाउ, यहाँ तरफ नहीं पूरे करू है, रपसचाले जाउ, नहीं तरह बोले के जुखिश मतट करे, रपसचाले जाउ आज हम सब यहाँ हमारे प्रिये मुख्यमंत्री जी के शोक समारों में अपनी शर्धान जली और पण करने के लिए जमा हुए मैं जानता हूँ कि आप लोग मुझे मुख्यमंत्री पश्ट का भार सौपना चाहते हैं लेकिन मुझे इस बात की कोई खुशी नहीं है दुख है इस बात का के हमारे प्रिये मुख्यमंत्री जी को बेरहमी से कत्व कर दिया गया और आज ये शेयर आग और खून में बह रहा है कौन है वो जो खून की हुली खेर रहा है किसकी नजर लगी इस देश को कि खून बहने का सिलसला रुपता नहीं हतियार वो ही है बदलते हैं तो शिर्फ गोलिया चलाने वाले हाथ वा भजन सिंग वा शब्दों से खेलने की जादू करी तो कोई तुम से सीखे साइबान ये आदमी जो आपके सामने देश भक्ती और एक्ता की बाते कर रहा है दरसल यही वो शक्स है जिसने मुझे मार डालने का शरियंत रचा था लेकिन शायद भजन सिंग ये भूल गए मारने वाले से बचाने वाला बहुत बड़ा होता है इन्होंने जिसे मेरी मौत का दूद बना के भेजा था वो ही मेरी जिन्दगी बचाने वाला फरिश्टा थाबित हुआ और आज मैं उस नोचवान को आपके सामने पेश करना चाहता हूँ अजे सौरी भजन सिंग तुम्हारा सी एम बनने का खाब अधूरा रह गया मेरा खाब अधूरा रह गया तो मैं तुमको भी जिन्दा नहीं ठोडूँगा हाँ करें हैं दुएन करें पला करें हैं दूएना समय फलहां कारें दूना कर दो भवानी, तेरे बापों की फाइल कम्प्लीट हो चुकी है चल भवान मेरे गुनाव की फाइला भी तक कम्पिर्ट नहीं हुई शुचरण क्योंकि उसमें तेरा खून भी बाकी है अगर तुने मुझे गलत रास्ते पर नहीं डाला होता तो आज देरे यहाल नहीं होता नहीं सॉरी, लेकिन मुझे तुम पर फख है आजे मुख्य मंत्री सहाथ की जान बचाने और कानून का साथ देने के एवज में सरकार ने अजे, उर्फ, शिवा को कम से कम सजा देने का फैसला किया है और उसे पर नहीं पर नहीं है